Hello everyone guys, my name is Prashant and you are watching New Indian Era. So finally आज हमारा lecture number two alcohols and phenols का शुरू हो रहा है, जहां पर हम लोग बच्चों आईयूपैक नेम अल्कोहल और फिनॉल का देखेंगे। ईथर्स का आईयूपैक नेम जो है वो हम लोग इसके नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। यार अपना यूट्यूब चैनल है, क्या टेंशन है, कौन सा घाई करके ज्यादा एक बार में पढ़ा के क्या मतलब है। आराम से लेक्चर नंबर थ्री बनाऊंगा और उसमें पूरे सिर्फ और सिर्फ ईथर्स का आईयूपैक नेम करवाऊंगा, जो कि दस बीस मिनट में ही हो जाएगा, ठीक है। तो मैंने सोचा यार अभी सोचो ये लेक्चर कम से कम अभी एक घंटे के ऊपर जाएगा ही जाएगा, तो इसमें बीस मिनट और जोड़ूंगा तो कितना टाइम, फिर एक घंटा बीस मिनट क्यों बनाना, बीस मिनट का अलग से बना दूंगा, आप फट से देख लोगे। तो गाइज इस वीडियो के अंदर मैं आईयूपीएसी नेम ऐसा सिखाऊंगा, ऐसा सिखाऊंगा guys, you will definitely definitely मजा आ जाएगा आप लोगों को। ऐसी ट्रिक्स बताऊंगा, मेरी अपनी खुद की एकदम ट्रिक्स होंगी भाई, एकदम केमिस्ट्री के सुपरस्टार आपके प्रशांत भैया एकदम धमाकेदार तरीके से आपको सिखाएंगे। जीरो से हीरो बना दूंगा आज की इस आईयूपैक नॉमेनक्लेचर की वीडियो में, ठीक है गाइस। जैसा कि आप सब जानते हो कि हमारे जो ये वीडियो सेशंस होते हैं इसमें हम लोग ट्वेल्थ प्लस सीईटी दोनों कवर करते हैं। तो मैं वैसे ही ऐसे लेवल के क्वेश्चंस करवाता हूं जिसमें से आप लोग के जो सीईटी हैं as well as class twelfth है ये प्रॉपर वे में अच्छे से आपके कवर हो जाएं, तो ऐसे सिखाई जाती है। तो बच्चों कहीं पर भी आप लोग को सीईटी के लिए लाखों रुपए भरने की जरूरत नहीं है। मैं जानता हूं ऑलरेडी बहुत सारे बच्चे लाखों रुपए या डेढ़ डेढ़ लाख रुपए, एक एक लाख रुपए फीस भरते हैं एंड उसके बाद भी उन्हें कुछ समझ में नहीं आता है। मैं ये सब चीजें जानता हूं। तो यार हमारी वीडियोस देखो, फ्री ऑफ कॉस्ट बढ़िया यूट्यूब में मैं डाल रहा हूं और लेक्चर भी हमारा डेली आ रहा है। सिलेबस आपका बढ़िया टकाटक नवंबर तक खत्म हो जाएगा। तो डेली लेक्चर्स देखो, नोट्स बनाओ, सिर्फ वीडियो देखने से काम नहीं चलेगा। प्रैक्टिस करो मेरे बताने के बाद, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की प्रैक्टिस करो, डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम डीपीपी की प्रैक्टिस करो, Test Series की प्रैक्टिस करो, है ना। जितना हो सके उतना टेस्ट दो, जितना हो सके उतना प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करो, जितना हो सके उतना एक्सरसाइज के क्वेश्चंस जो होते हैं ना उन्हें सॉल्व करो। ये सारी चीजें जितना हो सके उतना करो, ठीक है। और गाइस अगर आप सबको ये नहीं मिलता है तो आप हमारी focus batch ज्वाइन कर लो और उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। New Indian Era app download करो और focus batch बढ़िया अच्छे से ज्वाइन कर लो एंड वहां पे तो सब कुछ हम दे ही रहे हैं। ओके चलिए, सो गाइस ये जो भी मैं पढ़ा रहा हूं इसकी नोट्स मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दे दूंगा। हमारे यू हमारे जो New Indian Era जो हमारा ऐप है, New Indian Era जो हमारा ऐप है, Play Store as well as App Store दोनों में अवेलेबल है, एंड्रॉइड आईफोन में। आप लोग जाइए बढ़िया डाउनलोड करिए और वहां पर आपको फ्री स्टडी मटेरियल मिलेगा एंड वहां से आप लोग इस नोट्स को डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। और टेलीग्राम में भी आप लोग को मैं फ्री में दे दूंगा नोट्स, तो टेलीग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से भी नोट्स ले सकते हो, ठीक है गाइस। सो चलिए शुरुआत करते हैं। यार लोग तो भाई पांच सौ पांच सौ रुपए में नोट्स बेचते हैं, <laughs> मैं बोलता हूँ क्या यार बच्चों का करियर बर्बाद। चलो ठीक है कोई ना। तो चलिए शुरुआत करते हैं, let's begin with the topic. आज की इस प्यारी सी वीडियो की हम लोग शुरू करेंगे एंड आईयूपीएसी नेम बहुत सारे ढेर सारे एग्जांपल लूँगा। 40-50 एग्जांपल्स आपको सॉल्व करवा के दूँगा। बस आप लोग पढ़ने के लिए रेडी हो जाओ। एंड एकदम बहुत ही धमाकेदार तरीके से ईच एंड एवरी छोटे से छोटे कॉन्सेप्ट्स को आप लोगों को यहाँ पर सिखाया जाएगा। ठीक है? सो गाइस फटाफट आप लोग एक बस छोटा सा काम कर दीजिए। इस वीडियो को जल्दी से गाइस लाइक कर दो और अपने सारे दोस्तों के अंदर इस वीडियो को शेयर कर दो, है ना? एंड स्टेटस रख दो, इंस्टाग्राम में डाल दो, व्हाट्सएप स्टेटस और अपने यार कॉलेज और जो भी आपका कॉलेज का व्हाट्सएप ग्रुप है वहाँ पर भी पोस्ट कर दो इस लिंक को। ठीक है, बस इतना कर दो, लाइक करो, कमेंट करो, चलो शुरू करते हैं। तो गाइज अगर आप लोगों ने लेक्चर नंबर वन अच्छे से देखा था, जहाँ पर हमने अल्कोहल, फिनॉल्स एंड ईथर्स का क्लासिफिकेशन किया था एंड उनके बारे में डिटेल्ड इंफॉर्मेशन बेसिक से शुरुआत की थी। जिस जिस बच्चे ने लेक्चर वन अच्छे से देखा है, करीबन चार हज़ार से ज़्यादा बच्चों ने एक दिन के अंदर अंदर देख लिया था वीडियो। ठीक है, सो अगर आप सबने देखा है तो प्लीज़ रेड हार्ट भेज दो कमेंट के अंदर, मैं समझ जाऊँगा कि आप सबने देखा है। चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस प्यारी सी वीडियो को। तो देखो यार, थोड़ा सा रिवाइज करूँगा मैं आपको, एक बात थोड़ा सा आपको एक हिंट देता हूँ। ये वीडियो चाहिए तो यही पॉज कर दो, मत देखो, बट आप लोग ना लेक्चर नंबर थ्री, मेरा हेलोजन डेरिवेटिव का जो था ना, हेलोजन डेरिवेटिव का लेक्चर थ्री, हेलोजन डेरिवेटिव का जो लेक्चर नंबर थ्री था ना, जहाँ पर मैंने हेलोजन डेरिवेटिव का आईयूपैक नॉमेनक्लेचर आपको सिखाया है। समझ रहे हो क्या कह रहा हूँ मैं? तो प्लेलिस्ट मैंने दे दी है, chemistry class 12th की प्लेलिस्ट भी बना दी है। यूट्यूब चैनल के अंदर जाओ, जहाँ लिखा है New Indian Era, वहाँ क्लिक करोगे तो प्लेलिस्ट भी आपको खुल जाएगी chemistry की, chemistry class 12th की नए वीडियोस की। उसमें से आप जाओगे लेक्चर नंबर थ्री हेलोजन डेरिवेटिव का आपको मिल जाएगा। तो जाइए एक बार उसे देखिए और उसके बाद इस आईयूपैक नेम को देखिए, तभी आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आएगा। मेरा ये रिक्वेस्ट है, बाकी तो आप अपने मन की करोगे। ठीक है, तो चलो अब शुरुआत करते हैं। तो गाइस थोड़ा सा एक क्वेश्चन मैं ना वहाँ का लूँगा, उसके बाद मैं यहाँ का लूँगा। तो चलो शुरुआत करते हैं, लेट्स बिगिन. तो गाइस जैसा कि आप सब जानते हो कि हेलोजन डेरिवेटिव के अंदर जब हमने हेलोजन डेरिवेटिव की शुरुआत की थी, एकदम बेसिक से बताऊँगा, पूरा लिंक करके एकदम अच्छे से, क्योंकि आप सब बच्चों को एक बार ऐसा वीडियो बना दूँगा ना, हमेशा के लिए बेस्ट हो जाएगा। कभी भी कोई भी इन वीडियो को देखेगा ना भाई, वो बवाल है। ऐसा थोड़ी किसी बीस साल के लिए बना रहा हूँ, एक बार बना दूँगा, हमेशा देखते रहो, अगले साल के बच्चे भी देखेंगे, ऐसा बना दूँगा। तो हेलोजन डेरिवेटिव के अंदर हमने देखा था कि बॉन्ड एक्स जो था हमारा, ये हमारा हेलो था, हेलो हेलो। बॉन्ड एक्स के जगह में bond Cl, bond Br, bond I हम यूज कर रहे थे। बॉन्ड सीएल को हम लोग क्लोरो नाम से पुकारते थे, बॉन्ड बी आर को हम लोग ब्रोमो कहते थे, एंड I को हम लोग आयोडो नाम से दिखाते थे। समझ रहे हो क्या कह रहा हूँ मैं? हमेशा बच्चों जब कोई भी आईयूपैक नेम में नॉमेनक्लेचर शुरू होता था जब कोई भी आईयूपैक नॉमेनक्लेचर शुरू होता था तो यहाँ पर अक्सर आपको पता है, जैसे कि मान लो chlorine chlorine sorry carbon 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 ऐसा दिया हुआ है, तो कार्बन के मान लो अगर यहाँ पर यहाँ पर अगर मान लो क्लोरीन डाल दिया मैंने, तो नंबरिंग के टाइम पे one two three four five, यहाँ से नंबरिंग करूँगा तो one two three four five, तो इसका नेमिंग कैसे आएगी, इधर से काउंटिंग करूँगा तो सबसे कम नंबर मुझे मिल रहा है, ये दूसरे नंबर पे कार्बन आ रहा है। ये सब मैंने लेक्चर टू में हेलोजन डेरिवेटिव में सिखाया है, सारे रूल आपको हेलोजन डेरिवेटिव के अंदर मैंने सिखा रखे हैं। प्लीज जाइए हेलोजन डेरिवेटिव को देखिए, लेक्चर नंबर थ्री देख करके फिर इस वीडियो को देखिए। समझ रहे हो बच्चों? तो इन इसी बहाने आपको वहाँ का भी आईयूपैक नेम आ जाएगा, आपके फायदे के लिए बोल रहा हूँ, ठीक है। वो देख के आओगे तो ये समझेगा, वरना नहीं समझेगा, मैं पहले ही क्लियर कर दे रहा हूँ, बाद में बोलोगे भैया समझा नहीं। तो जाओ हेलोजन डेरिवेटिव का लेक्चर नंबर थ्री, बार बार चिल्ला रहा हूँ, देख के आओ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में chemistry class 12th की लिंक है, या नहीं मिली तो New Indian Era में क्लिक करो, प्लेलिस्ट में जाओ, class 12th chemistry क्लिक करो, मेरे वीडियोस देख लो नए वाले एकदम, ठीक है। चलो तो यहाँ देखो, तो क्लोरीन हमारे दूसरे कार्बन में ऐड है, तो इसका नॉमेनक्लेचर अपन कैसे करते थे, तो टोटल यहाँ पर कितने कार्बन है, टोटल पाँच कार्बन मतलब पेंटेन, और यहाँ पर कौन ऐड है, क्लोरीन, क्लोरीन को लिखते हैं क्लोरो, और दूसरे नंबर में क्लोरीन है, तो ये इसका नाम होगा टू क्लोरो पेंटेन। तो इस तरीके से इसका नॉमेनक्लेचर आपको मिलेगा। तो देखो बच्चों, आपने क्या देखा, जो हमने यहाँ पर फंक्शनल ग्रुप ऐड किया है ना, इसको हमने मेन नाम के पहले ऐड किया है। हेलोजन डेरिवेटिव में हमने ऐसा ही किया था, लेकिन अभी हम लोग क्या करेंगे, अभी हम लोग इस मेन नाम को अल्कोहल के टाइम पे पीछे ऐड करेंगे। समझ गया मैं आपको क्या कह रहा हूँ? यानी कि अब जो भी ऐड होगा वो पीछे ऐड होगा। अभी तक तो हम यहाँ पर आगे ऐड कर रहे थे, क्लोरीन अगर हो, ब्रोमीन हो, क्लोरो, ब्रोमो, आयोडो, कोई भी रहे, तो यह हमेशा मेन नाम के जो पेरेंट नेम होता है ना, जितने कार्बन होते हैं, ये पेरेंट नेम मैंने आपको सिखाया था, तो पेरेंट नेम के पहले ये हमेशा ऐड होते हैं, ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो क्लोरो, ब्रोमो, आयोडो हमेशा पहले ऐड होते हैं, लेकिन यही अल्कोहल में हम पीछे ऐड करेंगे। तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं, आ जाओ इसको भी बेसिक से सीखते हैं पहले। देखो बच्चों, तो अब हम सबसे पहले अल्कोहल का नॉमेनक्लेचर करेंगे और उसके बाद हम लोग फिनॉल्स का करेंगे। तो बच्चों थोड़ा सा एक बेसिक कॉन्सेप्ट है कि नॉमेनक्लेचर हमारे Alcohols Phenols में तीन तरीके से होता है, जबकि हेलोजन डेरिवेटिव में दो तरीके से ही था। आपको क्या लगता है मैं कोई भी टॉपिक को स्किप करूँगा? बिल्कुल नहीं। आप लोग अपने बुक के पेज नंबर, पेज नंबर 235 में आ जाओ, जहाँ पे मैं अभी ये शुरू कर रहा हूँ, ठीक है। ये सारी चीजें अभी आपको पढ़ाना है, समझ गया अच्छे से क्या कह रहा हूँ? तो यहाँ पे आ जाओ सभी लोग।
एक सेकेंड गाइस हाँ जस्ट सो कॉमन नेम जो था, देखो, अभी हमारे हेलोजन डेरिवेटिव के अंदर तो दो ही नेमिंग थे, एक कॉमन नेम और एक था हमारा आईयूपीएसी नेम। लेकिन यहाँ पर एक कार्बिनॉल सिस्टम भी है। अब ये कार्बिनॉल सिस्टम क्या होता है हमारे अल्कोहल फिनॉल में, चलो इसको भी सीखते हैं, आ जाओ फटाफट। तो जरा यहाँ पे सारे बच्चे अब फोकस करना। तो नॉमेनक्लेचर जो एग्जैक्टली है, what is going on यार, ओके हाँ देखो यहाँ पर, तो जो नॉमेनक्लेचर है इसमें सबसे पहले तो एक है कॉमन नेम। कॉमन नेम को अपन ट्रिवियल नेम भी कहते हैं। तो नहीं क्या कॉमन नेम एकदम आसान होता है यार, इसको तो आपको याद करना पड़ता है सभी के सभी एलिमेंटों का, है ना, एकदम आसान है ये सभी। मैंने आपको सिखाया भी था कि जैसे कि मान लो अभी हम यहाँ पे आम बोलते हैं तो आपके मराठी भाषा में आंबा बोलते हैं, फिर इंग्लिश में मैंगो बोलते हैं। तो रीजनल लैंग्वेजेस होती है ये, जहाँ जो है हर जगह फिक्स नहीं होता कोई भी, वही अफ्रीका में आम को कुछ और कहते होंगे। तो कॉमन नेम एक रीजनल नेम है जो डिपेंड करता है, मैंने हेलोजन डेरिवेटिव में सिखाया था। एक दूसरा सिस्टम है बच्चों हमारा कार्बिनॉल सिस्टम। कार्बिनॉल सिस्टम ये क्या है अभी बताता हूं। और एक है हमारा आईयूपैक सिस्टम। तो बच्चों सोचो, नॉमेनक्लेचर हम तीन तरीके से कर सकते हैं। कितने तरीकों से नॉमेनक्लेचर हम कर सकते हैं? तीन तरीकों से। ये बात आप लोग ध्यान देना। तो नॉमेनक्लेचर हमारा तीन तरीकों से होता है। पहला कॉमन, कार्बिनॉल एंड आईपैक, सिर्फ अल्कोहल फिनॉल्स का। हाइड्रो हाइड्रोजन हाइड्रोजन जो डेरिवेटिव था ना, सॉरी हेलोजन डेरिवेटिव था ना, हेलोजन डेरिवेटिव में सिर्फ कॉमन नेम और आईपैक नेम था, कार्बिनॉल सिस्टम नहीं था। अब आ जाओ हम लोग यहां पर कार्बिनॉल सिस्टम के बारे में समझते हैं। बहुत आसान है बच्चों, बहुत आसान है। देखो होता क्या है कार्बिनॉल सिस्टम। मान लो अगर एक कार्बन है और ये कार्बन में यहां पर हाइड्रोजन एडेड है और यहां पर भी हाइड्रोजन है, यहां पर भी हाइड्रोजन है। अब ध्यान देना मैं क्या करने वाला हूं, समझना अच्छे से। मान लो बच्चों मैं इस हाइड्रोजन को हटा दूं और इस हाइड्रोजन को हटा करके मैंने यहां पर OH डाल दिया। क्लियर हो गया अच्छे से मैं क्या कह रहा हूं, क्लियर हो गया? ओके। एंड मैंने क्या किया, इस का, इस हाइड्रोजन को भी हटा के और यहां पे मैंने एक सी एस थ्री डाल दिया। क्लियर हो गया? तो आपको पता है बच्चों क्या होगा, जिस कार्बन से जिस कार्बन से जिस कार्बन से OH अटैच होगा उस कार्बन को हम उस कार्बन को हम कार्बिनॉल कार्बन कहेंगे। उसे हम क्या बोलेंगे? कार्बिनॉल कार्बन कहेंगे। क्या अटैच रहेगा? जिस कार्बन से OH अटैच रहे उस कार्बन को हम कार्बिनॉल कार्बन कहेंगे। समझ में आ गया अच्छे से? पक्का क्लियर है? यानी कि इनडायरेक्टली अगर मैं बोलूं तो ये मेरा पूरा सिस्टम क्या है? कार्बिनॉल है।
ये पूरा सिस्टम क्या कहलाएगा? कार्बिनॉल कहलाएगा। ये पूरा कार्बिनॉल ही इसे कह दो, सिर्फ कार्बिनॉल बोल दो, सिर्फ क्या बोल दो? कार्बिनॉल। समझ रहा है? क्योंकि सारे इसी कार्बन से अटैच है, इसको छोड़ देना, बाकी सारे ये क्या होंगे? कार्बिनॉल कहलाएँगे। तो याद हो गया अच्छे से व्हाट इज कार्बिनॉल। जिस भी कार्बन से OH अटैच होता है उस कार्बन को हम लोग कार्बिनॉल कार्बन कहते हैं। क्लियर हो गई बातें? एंड उस पूरे सिस्टम को कार्बिनॉल सिर्फ कहेंगे। क्लियर है? तो इसका नॉमेनक्लेचर कैसे करोगे? देखो तो बच्चों आप बताओ इसको क्या बोलते हैं? मैंने आपको समझाया था हेलोजन डेरिवेटिव में, इसे हम मिथाइल कहते हैं। मैंने बोला था ना एक बार हेलोजन डेरिवेटिव सीख लिया ना तो फिर ये बहुत आसान है। इसीलिए कहता हूं मेरे हेलोजन डेरिवेटिव का भले मैंने आराम से पढ़ाया लेकिन इतना सुंदर पढ़ाया, इतना डिटेल में पढ़ाया है ना भाई, वाह एकदम मजा आ जाएगा। जाओ एंड देखो। सो ये हमारा मिथाइल है और मिथाइल के बाजू में कौन है? कार्बिनॉल है। तो ये हो गया इसका नॉमेनक्लेचर। तो मिथाइल कार्बिनॉल, बस इसका यही नाम है, मिथाइल कार्बिनॉल। समझ गया अच्छे से क्या नाम है इसका? Methyl carbinol. मिथाइल ग्रुप हमारे कार्बिनॉल में अटैच है। चलो एक एग्जांपल आपको देता हूं, उसका नाम क्या होगा बताना। तो C S three bond C S two bond C bond H bond H bond O H. चलो बताओ ये पूरा सिस्टम कितना हो, ये इसको हम क्या बोलते हैं? कार्बिनॉल बोलेंगे। क्यों? क्योंकि इसमें OH ग्रुप इस कार्बन में अटैच है। तो ये कार्बन क्या होगा मेरा? कार्बिनॉल कार्बन, कार्बिनॉल कार्बन। तो चलो ये क्या है हमारा? इथाइल कहलाता है, है ना, दो कार्बन मतलब इथाइल। तो यहां पे नॉमेनक्लेचर कैसे आएगा? इथाइल कार्बिनॉल। समझ गया अच्छे से? इथाइल कार्बिनॉल समझ गया, क्योंकि कार्बिनॉल का मतलब ये पूरा है जिसमें कार्बन और OH अटैच है, बाकी तो हाइड्रोजन रहते ही हैं। तो ये मेरा पूरा कार्बिनॉल हो गया। समझ गया अच्छे से मैं क्या कह रहा हूं? ये मेरा पूरा कार्बिनॉल हो गया एंड कार्बिनॉल के बाजू में कौन है? इथाइल है। तो इसका नॉमेनक्लेचर क्या होगा? इथाइल कार्बिनॉल। तो ये दोनों टॉपिक आपको बच्चों अच्छे से क्लियर हो गए, कार्बिनॉल सिस्टम समझ गया। अब मैं कोई भी आपको क्वेश्चन दूंगा आप तुरंत उसका आंसर दे ही दोगे। <laughs> चलो एक हाई लेवल क्वेश्चन देता हूं, है ना, सीटी के पेपर में आ सकता है, सीटी के पेपर में आ सकता है बच्चों। चलो इसका नाम बताओ क्या होगा। तो बच्चों देखो अब आप सबको पता ही है कि यहां पर हम क्या करेंगे, ये हमारा पूरा मेन सिस्टम माना जाएगा, ठीक है। अब इस मेन सिस्टम के अंदर अब जरा आप ध्यान से थोड़ा सा देखोगे ना, ध्यान से, ध्यान से देखना, तो यहां पे क्या होगा, अगर मैं यहां से नंबर को काउंटिंग करूं वन टू थ्री, यहीं से काउंटिंग करूंगा ना, क्योंकि पहले नंबर पे यही बैठा है, इसी को काउंटिंग देनी पड़ेगी, ठीक है। तो और ये तो मेरा पूरा कार्बिनॉल है, मैं पहले ही लिख देता हूं, ये मेरा क्या है, कार्बिनॉल। इसको पहले ही लिख दो कार्बिनॉल। हाई लेवल कर रहा हूं जो आपके बुक में भी नहीं दिया है।
एक ही सिखाऊँगा, ज़्यादा नहीं, वरना ये आता नहीं एग्ज़ाम एग्ज़ाम में। सिर्फ़ इतना ही, एक दो बस सीख लो, बाकी तो आप सीख ही चुके हो। कार्बिनॉल सिस्टम क्या है? फिर अपने को मेन फोकस करना है आईयूपैक सिस्टम में, ठीक है? तो कार्बिनॉल सिस्टम पहले सीख लो, बस ये दो तीन एग्जाम्पल बढ़िया अच्छे से आपके सामने है। तो इसमें कैसे नॉमेनक्लेचर होगा? यहाँ से नंबरिंग दूँगा मैं, पहले नंबर इसी को दूँगा ना। तो पहला कार्बन यहाँ पे, दूसरा तीसरा, इसको तो कार्बिनॉल है, इसीलिए इसको कुछ मैं नेमिंग करूँगा ही नहीं, इसको सिलेक्ट भी नहीं करूँगा। तो पहला, दूसरा, तीसरा, दूसरे नंबर में क्या है? मिथाइल है। दूसरे नंबर में कौन है? देखो दूसरे पे कौन है? मिथाइल है। और ये पूरा क्या कहलाता है? प्रोपेन। तो मिथाइल प्रोपेन प्रोपेन और यहाँ पर क्या आ जाएगा? ये मेरा कार्बिनॉल हो गया। समझ गया अच्छे से? टू मिथाइल प्रोपेन कार्बिनॉल, ये है कार्बिनॉल, ये प्रोपेन और टू मिथाइल। इस तरीके से हमारा इसकी नॉमेनक्लेचर होगी। समझ गया अच्छे से मैं क्या कह रहा हूँ? इस बात को आप लोगों को ध्यान में रखना है। क्लियर है? चलो, तो टू मिथाइल प्रोपेन कार्बिनॉल, इस तरीके से हमारा इसका नेमिंग होगा। क्लियर है ना? तो कार्बिनॉल को ध्यान रखना, बाकी सबको आप ना लॉन्ग चेन में डाल दो। नहीं क्या हेलोजन डेरिवेटिव में लॉन्ग चेन कैसे सिलेक्ट करते हैं, मैंने आपको सब सिखाया है। ये मेरा मिथाइल है, ये भी सिखाया है, सब सिखाया है। तो ये बहुत हाई लेवल था, नहीं भी आएगा चलेगा, बट ये आपको आना चाहिए जो कि समझ ही गया है। ये भी आपको छोटे छोटे बस एग्जाम में आते हैं। चलो बच्चों, नाउ हम लोग अब सीखेंगे आईयूपैक नॉमेनक्लेचर, जो कि आपके लिए बहुत जरूरी है। कॉमन नेम तो आपको रट्टा मारना पड़ता है, ये बात आप ध्यान देना अच्छे से। कॉमन नेम में कुछ कुछ एग्जांपल्स आपको मैं तभी भी दे देता हूं। जैसे कि मान लो अगर मान लो अगर कार्बन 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 चार कार्बन और OH है, तो चार कार्बन मतलब क्या होता है? ब्यूटेन। तो यहाँ पे क्या करोगे? ब्यूटेन, और ये OH को अपन क्या बोलते हैं? ऑल कहते हैं, ऑल। तो यहाँ ऑल लगा देना, तो हो गया कॉमन नेम ऐसे, ब्यूटेनॉल है ये। <laughs> ऐसे ही अपन कॉमन नेम डालते हैं, समझा? या तो ब्यूटेन, ब्यूटेन अल्कोहल ऐसे, ब्यूटाइल अल्कोहल ऐसे भी लिख सकते हो। तो बस कॉमन नेम आपको याद करना पड़ता है, हर जगह का अलग अलग होता है यार, इसीलिए उसको रट्टा मार लो या जो करना है कर लो। अब शुरू करते हैं आईयूपैक नॉमेनक्लेचर। कार्बिनॉल सिस्टम तो आपको समझ ही चुका है, ठीक है? तो कार्बिनॉल सिस्टम आपको आता है। अब हम लोग चलो आईयूपैक नॉमेनक्लेचर शुरू करते हैं। तो IUPAC nomenclature, international union pure applied chemistry, इसका फुल फॉर्म है। तो चलो यहाँ पे आ जाओ। अभी जैसे कि मैंने आपको बताया कि हेलोजन डेरिवेटिव में जो हमारे फंक्शनल ग्रुप थे, ये सारे के सारे, ये सारे फंक्शनल ग्रुप में क्लोरो ब्रोमो आयोडो जो थे, ये हम स्टार्टिंग में लगाते थे। तो अल्कोहल में हम बाद में लगाएँगे। आ जाओ सीखते हैं अब यहाँ पर अल्कोहल के बारे में। देखो भाई, अल्कोहल की पहचान है बॉन्ड OH का ऐड रहना। तो बॉन्ड OH को अपन बोलते हैं ऑल। क्या बोलते हैं? ऑल। समझ गया ना अच्छे से? ऑल। तो अगर किसी भी नाम में ऑल मिल गया, मतलब कि उसमें अल्कोहल ग्रुप एडेड है, यानी कि ये हमारा जो हाइड्रोक्सिल ग्रुप है ना, हाइड्रोक्सिल ग्रुप, ये हमारा हाइड्रोक्सिल ग्रुप एडेड है उसमें। ये बात आप लोगों को ध्यान देनी है। क्लियर हो गया अच्छे से? चलो तो हमेशा याद रखना ऑल ऐड करना है। चलो, अब मैं सीधा नेमिंग शुरू करता हूं डायरेक्ट, बिना कुछ सोचे समझे। तो मान लो कार्बन कार्बन कार्बन, तीन कार्बन है और यहां पर मैंने OH दे दिया। चलो शुरू से शुरू करता हूं, एक एक पहले कार्बन से, फर्स्ट कार्बन। तो मान लो एक कार्बन है और इसमें OH अटैच है, तो आप ही बताओ यहां पे बाजू में क्या आएंगे, हाइड्रोजन। तो एक कार्बन मतलब क्या होता है, मीथेन। मीथेन लिख लिया। अब यहीं पे ट्रिक होगा, इसको अपन OH का मतलब क्या होता है, ऑल, तो ऑल लगाना पड़ेगा इस नाम में। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि अपन क्लोरो ब्रोमो आयोडो तो यहां पे लगाते थे स्टार्टिंग स्टार्टिंग में इस मेन नाम के पहले, बट अभी इस बार OH को हम इसके पीछे लगाएंगे। तो पीछे लगाने से पहले कुछ तो हटाना पड़ता है ना, बिना हटाए कैसे लगा सकते हो, समझ में आया? तो यहां पे जो मीथेन का ई है, देखो मैंने ई को उड़ा दिया और मैंने ई को उड़ा करके और यहां पे मैंने देखो क्या लगा दिया, ऑल लगा दिया। तो इसका नाम क्या होगा, मीथेनॉल। समझ गया अच्छे से? इसके नेमिंग नॉमेनक्लेचर क्या होगा, मीथेनॉल। तो एक कार्बन मतलब मीथेन, उसमें OH था तो ये लग गया मीथेनॉल। बस ई को जरूर हटा देना, मीथेन का जो ई है, अगर ई नहीं हटाओगे तो आपका नाम गलत हो जाएगा, वरना आपका नाम बन जाएगा मीथेनियोल। <laughs> मीथेनियोल बन जाएगा, ऐसा रॉन्ग है, मीथेनॉल चाहिए। समझ गया अच्छे से? चलो अब यहां देखो नेक्स्ट क्वेश्चन। अगर मान लो एक कार्बन ऐसे मैंने ले लिया, दो कार्बन अभी इस बारी, और बाकी जगह फिर क्या ही ऐड करोगे, हाइड्रोजन ही तो आएंगे और क्या ही आएंगे। तो इस बारी देखो हमारी लॉन्गेस्ट चेन क्या है भाई, कार्बन ही है। इसमें नॉमेनक्लेचर भी अगर करोगे ही तो पहला नंबर इसी को दोगे, फिर दूसरा इसी को दोगे, और यहां से पहला और दूसरा ये होगा। तो आपको भी पता है कि ये वाले में सबसे कम नंबर हमेशा हमारे फंक्शनल ग्रुप को देना होता है, OH को देना होता है, हेलोजन डेरिवेटिव में सिखाया था, है ना। तो यहां से काउंट करूंगा तो पहले नंबर के कार्बन में OH आता है, और यहां से काउंट करूंगा तो दूसरे नंबर के कार्बन में OH आता है। तो हमेशा पहले नंबर वाले को सिलेक्ट करो, समझ गया? आ जाओ यहां ध्यान दो। तो दो कार्बन का मतलब होता है ईथेन, ईथेन होता है, और पहले नंबर में कौन एडेड है, OH। तो यहां पे पीछे से ई को हटाओ, पीछे लगाने के लिए हटाना पड़ता है ना, कुछ तो हटाए होगे ना। तो यहाँ पे वन नंबर पे कौन है, ऑल है, समझ गया? वन पे कौन है, ऑल है, ऐसे लिखने का इथेन वन ऑल। तो इसका नोमेनक्लेचर क्या हो जाएगा, इथेन वन ऑल। समझ गया ना अच्छे से? किसी को कोई डाउट है? देखो कितने सारे क्वेश्चन करा रहा हूं भाई, पहला दूसरा सब लिखते जाऊंगा मैं, जितने एग्जांपल कराऊंगा। और बच्चों आईयूपैक नेम ना ऐसा नहीं होता कि पहला क्वेश्चन था वही आप देखो तो समझ में आना चाहिए, ऐसा नहीं होता। किसी किसी बच्चे को तीस तीस क्वेश्चन करने के बाद आईयूपैक नेम समझ में आता है, क्योंकि हर एक क्वेश्चन में छोटी छोटी वैरायटी होती है और कोई रूल इसका होता नहीं है, जो मैं सिखा रहा हूं वही रूल से आप करने का, पहले लॉन्गेस्ट चेन फिर नंबरिंग देने का और खत्म। <laughs> इतना ही करना है, समझ गया ना? तो चलो ये आपको क्लियर हो गया रहेगा। अब एक क्वेश्चन और देखते हैं, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस करेंगे, आ जाओ।
तो मान लो अभी एक कार्बन था और इस कार्बन में मैंने यहाँ पे OH लगा दिया, तो हर जगह तो फिर हाइड्रोजन ही आएगा। चलो अब इसमें लॉन्गेस्ट चेन सिलेक्ट करो, मेरी लॉन्गेस्ट चेन तो यही रहेगी तीन कार्बन की, जिसमें ज्यादा नंबर ऑफ कार्बन है, ठीक है। फिर इधर से काउंटिंग करूँगा तो वन टू थ्री, और यहाँ से काउंटिंग करूँगा तो वन टू थ्री, यहाँ से किया था ये वाला, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ से करता हूँ तो पहले कार्बन में OH आता है, और यहाँ से करता हूँ तो मेरे तीसरे कार्बन में OH आता है। तो OH को जो सबसे कम नंबर आए वही रास्ता सिलेक्ट करो। तो OH को पहला नंबर यहाँ से आएगा तो मैं ये रास्ते पे जाऊँगा, ठीक है। तो कितने कार्बन है टोटल? टोटल तीन कार्बन मतलब प्रोपेन। और यहाँ पे पहले कौन एडेड है? OH मतलब अल्कोहल। तो पीछे से लगाना है तो ई हटा दो, और वन नंबर पे कौन एडेड है? ऑल। तो बस इसका प्रोपेन वन ऑल इसका iupac नेम हो गया। चलो चौथा क्वेश्चन करते हैं। कार्बन कार्बन कार्बन, और इस बार मैंने OH को बीच में डाल दिया, तो बाकी जगह में तो हाइड्रोजन डाल ही दो यार, क्योंकि एक कार्बन चार बॉन्ड बनाता ही बनाता है। तो आप जरा ध्यान से देख लो। चलो अब यहाँ पर क्या करोगे, यहाँ पर सबसे पहले लॉन्गेस्ट चेन सिलेक्ट कर लो। सिलेक्ट कर लिया, अब यहाँ से काउंटिंग करो वन टू थ्री, और यहाँ से काउंटिंग करो वन टू थ्री, कार्बन को नंबर दे दिया। अब यहाँ से जाऊँगा तो दूसरे नंबर पर ही OH आता है, और यहाँ से जाऊँगा तो भी दूसरे नंबर पर ही OH आता है, तो कोई चिंता ही नहीं करनी, यहाँ तो कैसे भी कर सकते हो। तो तीन कार्बन का मतलब होता है प्रोपेन, और ऑल को पीछे से लगाना है तो ई को हटा दिया, और कितने नंबर में? दूसरे नंबर में ऑल है। OH मतलब क्या होता है? ऑल। कितने नंबर में है? दूसरे नंबर में ऑल है, तो प्रोपेन टू ऑल इसका नेमिंग हो जाएगी। समझ गया अच्छे से? तो इस तरीके से बच्चों आपको नेमिंग करनी है। क्लियर है? चलो अब चार कार्बन को लेते हैं। तो चार कार्बन जब आएगा तब मजा आएगा। तो ये चार कार्बन में मैंने ये कर दिया, बाकी तो आपको पता ही है कि क्या फिल करना है, हाइड्रोजन। अब देखो यही होता है बच्चों कि जब आप लोग ना अच्छे से क्वेश्चंस को करना शुरू कर देते हो तभी आपको समझ में आना आने लगता है। बार बार करने से क्वेश्चन आता है। iupac नेम एक ऐसा टॉपिक है ना जो एक बार में कभी नहीं समझता, बार बार जब वही वही चीज को देखोगे तब। और मैं तो रिक्वेस्ट भी आपसे कर चुका हूँ कि हेलोजन डेरिवेटिव का लेक्चर थ्री देख लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, वो बिना देखे ये नहीं समझेगा। <laughs> समझ गया? चलो तो अब इसमें भी नोमेनक्लेचर कर लो। तो पहले यहाँ से वन टू थ्री फोर, यहाँ से फिर one two three four. Nomenclature करने से पता चला कि यहाँ से जाऊँगा तो पहले नंबर के कार्बन में मेरा OH आता है, और यहाँ पे जाऊँगा तो चौथे नंबर के कार्बन में OH आता है। तो जहाँ से कम नंबर आए वहाँ से सिलेक्ट करने का। तो यहाँ से वन आता है, कम वन ज्यादा कम होता है कि चार कम होता है? वन। तो यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। समझ में आ गया? चलो तो आ जाओ अब यहाँ पे देखते हैं क्या करेंगे। चार कार्बन मतलब ब्यूटेन, पीछे से लगाना है ना OH फंक्शनल ग्रुप OH है। तो यहाँ पे अभी क्या करोगे, वन पे हमारा ऑल है। पहचानने का बच्चों OH हमेशा पीछे से लगता है, ये याद कर लो। और क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन आगे से लगाने का। <laughs> आगे से लगाने के लिए हटाना नहीं पड़ता, ऊपर ऊपर से। और पीछे से लगाने के लिए ई हटाना पड़ता है। देखो यहाँ पे ई हटाते हैं बार बार अपन, समझ गया? ये वन मतलब लोकेशन बता रहे हो आपकी, वन नंबर पे सी है हमारा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन अभी फिर से करते हैं। तो छठवां क्वेश्चन, कितने सारे क्वेश्चन कराऊं यार, जितने बोलो सौ पचास क्वेश्चन करेंगे आज। बस आप देखो क्वेश्चन जितना करेंगे उतना आईयूपैक नेम आपको आ जाएगा। आईयूपीएसी नेम नॉमेनक्लेचर क्वेश्चन करने से ही आएगा। ये आप, आपको लगता है कोई ट्रिक होती होगी, कोई रूल होता होगा, ऐसा नहीं है। मेरी इस वीडियो को दो तीन बार देख लोगे ना आप, आ जाएगा। अब आप बोलोगे भाई एक ही बार में आना चाहिए, अरे भगवान हो क्या, एक ही बार में याद हो जाएगा आपको। स्वामी विवेकानंद जी हो आप कि एक ही बार में आपको याद हो जाएगा, पागल हो। बहुत बार आईयूपैक नेम देखना पड़ेगा और बैक बेंचर को तो दो तीन बार देखना पड़ेगा। देखो मैं बैक बेंचर के हिसाब से सिखाता हूँ, टॉपर को तो अपने आप फिर मेरे वीडियो आ ही जाते हैं, ठीक है। इतना डिटेल एकदम मक्खन बनाता हूँ कॉन्सेप्ट को हमेशा, ऐसे थोड़ी सुपरस्टार केमिस्ट्री का हमें कहते हैं भाई पूरे महाराष्ट्र के बच्चे, ठीक है। तो लेकिन कभी-कभी जब मैं रिक्वेस्ट करूँ कि ये कर लो तो कर लिया करो। तो जैसे कि मैंने हेलोजन डेरिवेटिव का लेक्चर थ्री देखने बोला तो देख लो, और फिर तुरंत इसको देखो, और जो मजा आएगा ना आप खुद देखोगे भाई बवाल है। तो आजा थोड़ा आगे बढ़ते हैं। तो चार कार्बन था तो यहाँ पे अब इस बारी OH डाला। अब बच्चों में बार बार यार यहाँ पर मैं कार्बन हाइड्रोजन नहीं भरूँगा, आप हाइड्रोजन भरते रहना, ठीक है। अब यहाँ देखो ना बार बार हाइड्रोजन यहाँ कौन भरते बैठेगा, अब आप भरते रहना, ठीक है। चलो तो अब अगर मैं इसको काउंटिंग करूँ, ये मेरी लॉन्गेस्ट चेन हो गई। अब मैं यहाँ से वन, यहाँ से वन टू तीन चार, यहाँ से वन टू तीन चार, <laughs> ठीक है, ऐसे जाएँगे। तो अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ तो तीसरे नंबर के कार्बन में आता है OH, और यहाँ पे जाता हूँ तो दूसरे नंबर के आता है, तो यहीं पे जाऊँगा जहाँ से कम नंबर मेरे OH को मिले। तो कितने कार्बन है हमारे यहाँ पर, चार। तो चार मतलब होता है ब्यूटेन। अब पीछे से लगाने के लिए कुछ हटाना पड़ेगा तो ई को हटा दिया। कितने कितने नंबर में मिल रहा है, दूसरे नंबर में OH मिल रहा है, तो two ol, butane two ol इसका नाम होगा। तो इसका नाम क्या होगा, ब्यूटेन टू ऑल। क्या नाम होगा इसका, ब्यूटेन टू ऑल। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, सातवां क्वेश्चन, थोड़ा इसी में और घुमाएँगे, अभी ब्यूटेन का ही काम चलाएँगे। अब ब्यूटेन में यहाँ पर मान लो OH आ गया, समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ? तो अब क्या करोगे, अगर मान लो OH आ गया तो अब क्या करोगे, तो इसमें भी वही नाम होगा, इधर से वन टू थ्री फोर, इधर से करूँगा तो वन टू थ्री फोर। अब यहाँ पे जाऊँ कि यहाँ पे जाऊँ, तो ये कम नंबर यहाँ से मिल रहा है देखो दूसरे नंबर पे, तो टोटल क्या है, ब्यूटेन है, तो लास्ट का ई है, ई हटा दो और दूसरे नंबर पे ऑल डाल दो। तो आपने एक चीज गौर की बच्चों कि चाहे यहाँ पर हो और चाहे यहाँ पर हो, ब्यूटेन में दोनों ब्यूटेन टू ऑल ही कहलाएँगे। समझ गया ना अच्छे से, तो ध्यान देना इस बात को भी। चलो क्लियर है। अब आ जाओ आठवां क्वेश्चन।
अब पाँच कार्बन लेते हैं और पाँच कार्बन में नहीं, एक काम करता हूँ अब, थोड़ा और नया इंट्रोड्यूस करता हूँ अब चीज़ों को। इसी चार कार्बन में ही एक गेम करता हूँ, देखो एक गेम। ये तीन कार्बन थे और एक कार्बन को यहाँ डाल देता हूँ। क्लियर हो गया? और मेरे OH को यहाँ डाल देता हूँ। समझ गया? चलो, अब बाकी तो हाइड्रोजन भरना है तो आप लोग बाकी हाइड्रोजन भर लो। ये देखो, बाकी तो हाइड्रोजन ही तो भरना था तो बाकी आप हाइड्रोजन भर लो। भर लिया? अब यहाँ पे देखो तो नॉमेनक्लेचर करो अब। अब यहाँ से काउंट करो तो वन टू थ्री और यहाँ से काउंट करो वन टू थ्री। अब बच्चों देखो नॉमेनक्लेचर करने से पहले मैं आपको एक चीज़ और सिखाता हूँ। पहले लॉन्गेस्ट चेन तो अपन ने सिलेक्ट ही नहीं की, हालाँकि मुझे याद है तो मैंने फट से कर दिया, आपको कौन सिखाएगा? तो देखो यहाँ पर लॉन्गेस्ट चेन में देखो यहाँ से भी तीन कार्बन आता है और यहाँ से भी देखो तीन कार्बन आता है, यहाँ से भी देखो तीन कार्बन आता है। तो जब तीन तीन ही आता तो मैं क्यों ना स्ट्रेट वाली चेन ही ले लूँ, मैं क्यों ये ब्रांच वाली चेन लूँगा, मैं ब्रांच ना लेकर के स्ट्रेट ले लेता हूँ, समझ गया? तो देखो मैं स्ट्रेट चेन ही लूँगा, इसीलिए आप समझा बच्चों। तो अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ तो ये वन टू थ्री और यहाँ पे जाता हूँ तो वन टू थ्री, चलो तीन कार्बन है मेरे टोटल। और देखो मैंने ये सिलेक्ट किया है, याद रखना इस चीज को, तीन कार्बन, तीन कार्बन मतलब होता है प्रोपेन, प्रोपेन पीछे से लगाने के लिए हटाना पड़ता है, तो प्रोपेन पहले नंबर पर, पहले कार्बन पर OH अटैच है, तो वन ऑल। अब जब मैं यहाँ से काउंटिंग किया तो पहले कार्बन में OH अटैच था तो प्रोपेन वन ऑल तो बन गया, लेकिन इस कार्बन को कौन नाम देगा? ये सी एस थ्री है मान लो, हाँ, इसको कौन नाम देगा? तो यहाँ से काउंटिंग किया था तो दूसरे नंबर पे सी एस थ्री आता है, दूसरे कार्बन पे सी एस थ्री आएगा। तो कुछ नहीं, ये तो हम आगे ही लिखेंगे, सिर्फ हम लोग बच्चों ऑल को जो रहता है ना, ऑल ओ एच, उसको पीछे लिखते हैं, बाकी सब आगे ही लिखा जाएगा। जैसे मिथाइल वगैरह हमेशा आगे ही लिखोगे, तो two methyl, two methyl prop one ol, समझा? इसका नॉमेनक्लेचर ये होगा प्रोपेन वन ऑल, तो two methyl propane one ol, ऐसे इसका नेमिंग होगी। समझ गया ये कैसे आया? एवरीबॉडी वीडियो पीछे करो और वापस से एक बार देखो, समझ गया ना पक्का? देखो है तो चार कार्बन ही, यहाँ भी देखो ना चार कार्बन ही है, लेकिन इसको ब्रांच कर दिया तो इसका नॉमेनक्लेचर ऐसे बदल जाता है। तो ये सब चीज मैं आपको सिखा रहा हूं, ये बार बार आप लोग को वीडियो देखना तभी आपको क्लियर होगा। चलो और देखते हैं, और दो चार एग्जाम्पल, और दो चार एग्जाम्पल देखते हैं, ठीक है। इस बारी इस OH को ना मैं यहाँ डाल देता हूँ, यहाँ पे डाल देता हूँ, आ जाओ देखते हैं फिर क्या बनेगा।
तो ये हमारा नौवा क्वेश्चन आपको इतने में ही समझ गया रहेगा, बहुत सारा। इस बार OH को भी यहाँ रखता हूँ और सी एस थ्री मिथाइल को भी यहाँ रखता हूँ। अब देखो इसका नाम क्या होगा, ये क्वेश्चन आपके टेबल में भी दिया हुआ है। देखो यहाँ पर आपको दिखा भी देता हूँ मैं। तो अल्कोहल के आईयूपैक नॉमेनक्लेचर में देखो ये पूरा अल्कोहल का आईयूपैक नॉमेनक्लेचर है, जिसमें से अभी हम लोग कौन सा क्वेश्चन कर रहे हैं, अरे बाप रे ये तो है ही नहीं, नहीं है इसमें। चलो मैं ये सब भी करवाऊँगा, चिंता मत करना, इनका भी आईयूपैक नेम सिखाऊँगा। और कॉमन नेम तो आपको बच्चों याद करना पड़ता है, ठीक है, ये तो आपको प्लीज याद कर लेना, प्लीज याद कर लेना, ठीक है। और ये मैं आपको सिखाऊँगा, ठीक है। चलो यहाँ देखो, सिखाऊँगा क्या, सिखा ही रहा हूँ। अब यहाँ देखो, तो इसमें क्या होगा, सबसे लॉन्गेस्ट चेन सिलेक्ट कर लिया मैंने। अब मैं यहाँ से काउंटिंग करूँ वन टू थ्री और यहाँ से वन टू थ्री, तो क्या आएगा देखो आप भी बताओ। प्रोपेन है, प्रोपेन, तो प्रोपेन में यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये ई लास्ट का हटाऊँगा और दूसरे नंबर पर ऑल है, नहीं कि यहाँ से काउंट करूँगा, दूसरे नंबर पर ऑल है, प्रोपेन टू ऑल। आप खुद का भी दिमाग लगाना शुरू करो बच्चों, ठीक है। और दूसरे ही नंबर पर यहाँ पर ये है तो मिथाइल भी है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, two methyl propane two ol, two methyl propane two ol. समझ गया बच्चों, वर्ड के बीच में कोई गैप नहीं देने का और डिजिट और अल्फाबेट के बीच में हाइफन देने का, हाइफन, समझ गया, अच्छे से ध्यान देना, डिजिट और अल्फाबेट के बीच में, डिजिट और अल्फाबेट के बीच में हाइफन देने का। तो two methyl propane two ol ये हमारा ऐसे बनेगा। तो देखो थोड़ा सा ही नाम बदल रहा है। अगर मैंने OH को यहाँ रखा था और सी एस थ्री को मैंने यहाँ रखा था, तो आप देख सकते हो, और यहाँ पर मैंने दोनों को सेम जगह पे रख दिया, तो बस थोड़ा सा ही नाम बदलता है यहाँ पर और इतना ही तो मार्क्स कटवा लेता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, दसवां। अब दसवां क्वेश्चन में क्या करेंगे, थोड़ा चार कार्बन से ज्यादा लेते हैं, अब पाँच कार्बन लेंगे। जितने देखो बच्चों, मैंने यहाँ पे आपको जानते हो क्या सिखाया है, चार कार्बन से बनने वाले जितने स्ट्रक्चर पॉसिबल हो सकते हैं मैंने सब करा दिया, ऐसा था। देखो वैसे ही देखो यहाँ पे तीन कार्बन से बनने वाले सब जितने भी पॉसिबल थे उनको भी सबको करा दिया। इसमें तीन कार्बन थे देखो, फिर चार कार्बन में देखो मैंने उसी उसी को कैसे कैसे देखो एडजस्ट किया है, फिर मैंने इसको भी हटा हटा के दिखाया आपको, है ना, ऐसे पहले वन नंबर पे रखा, फिर दूसरे पे, फिर दूसरे में इधर, फिर इसको ऐसे बदला, फिर इसको नीचे रख के, चार कार्बन का मैंने हर तरह से आपको नाम बताया। समझ गया कि नहीं समझ गया? बस लॉन्गेस्ट चेन सिलेक्ट करना। देखो वही चार कार्बन में यहाँ ब्यूटेन था, लेकिन वही चार कार्बन में यहाँ पर प्रोपेन बन गया। तो ये भी थोड़ी थोड़ी चीजें आपको याद रखनी है, हर एक चीज मैं आपको सिखाते चल रहा हूं, बस आपको बार बार पढ़ना है।
कंफ्यूज नहीं होना है, ट्रिक तो आपको समझ गई है। पहले लॉन्गेस्ट चेन सिलेक्ट करने का, फिर उसका नंबरिंग कर दो और आंसर लिख दो। ऑल को पीछे लगाना है, बाकी इथाइल मिथाइल जो भी रहेंगे सबको आगे लगाने का। चलो दसवां क्वेश्चन, तो एक दो तीन चार पांच कार्बन इस बार लेता हूं, और पांच कार्बन में अगर मैं इस बार चलो सेकंड नंबर में OH लगा दूं तो मेरी लॉन्गेस्ट चेन क्या होगी? ऑब्वियस सी बात है यही रहेगी। समझ गया कि नहीं समझ गया? तो यहां पे क्या होगा, पेंटेन और पीछे से लगाना है OH को, तो ऑल, दूसरे नंबर पे ऑल। समझ गया ना नॉमेनक्लेचर में? अरे one two three four five और यहां से one two three four five. आप बताओ कहां से काउंट करोगे? यहां से, क्योंकि यहां से कार्बन दूसरे नंबर में आता है और यहां पे जाएंगे तो चौथे नंबर में आता है। चार बड़ा की दो बड़ा, चार बड़ा, और बड़ा नहीं चाहिए छोटा चाहिए, तो छोटा चाहिए ना, तो छोटा दो में है, तो प्रोपेन पेंटेन टू ऑल। समझ गया ना? चलो ग्यारहवां क्वेश्चन, अब इसी कार्बन को हिलाऊंगा यहां से वहां, तो कार्बन कार्बन कार्बन, OH दूसरे में है और एक, एक सी एस थ्री यहां डाल देता हूं। नहीं क्या इस कार्बन को उठा के, इस कार्बन को उठा के यहां डाल दिया है, समझ गया ना अच्छे से, और इसको यहां डाल दिया है। हैं तो देखो उतने ही कार्बन, देखो आप लोग खुद ही कितने कार्बन दिख रहे हैं आपको, हैं पांच कार्बन ही ना, सॉरी है तो टोटल पांच कार्बन ही है कि नहीं, लेकिन बस स्ट्रक्चर चेंज कर दिया मैंने। तो चलो लॉन्गेस्ट चेन क्या होगी इसमें, एक इसको ऐसे नहीं ले सकते आप, आपको बताया था मैंने हेलोजन डेरिवेटिव में कि टी शेप में नहीं आ सकता, ऐसे नहीं आ सकता, लेकिन हाँ ऐसे आ सकता है, ऐसे आ सकता है, ऐसा सीधा रह सकता है, समझ गया ना अच्छे से, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा नहीं हो सकता, ये नहीं आना चाहिए, ये ज्वाइंट नहीं आना चाहिए। अब इसमें कहीं ज्वाइंट है क्या? देखो सीधा है ये, समझ गया। तो आप चाहो तो ऐसा ले सकते हो, ये एल शेप में चलेगा, समझ गया ना। तो अब चलो पहले लॉन्गेस्ट चेन है तो भाई नंबर की काउंटिंग तो कर लो। तो यहां पे अगर मैं जाता हूं तो चार कार्बन है, एक दो तीन चार कार्बन। अगर मैं ऐसे लेता हूं एल शेप में तो एक दो तीन ही कार्बन आता है, तो ये कम कार्बन हो गया, तो लॉन्गेस्ट चेन नहीं बनेगी। अगर ऐसे जाता हूं तो ये भी चार कार्बन है, एक दो तीन चार कार्बन आता है, तो ये लॉन्गेस्ट चेन बनेगी। तो जब मेरे पास दो लॉन्गेस्ट चेन बन रही है चार चार कार्बनों की, एक ये और एक ये वाली, तो क्यों ना मैं स्ट्रेट वाली ही लूं, एक दो तीन चार है, क्यों मैं ये ब्रांच वाली लूं, ये वाली मैं क्यों लूंगा, ये नहीं लूंगा, मैं ले सकता हूं बट मैं अच्छा लगेगा ना मुझे सीधा वाली ले ले तो सीधा वाली ले लेता हूं। तो चलो इसकी अब काउंटिंग कर लो, तो वन टू थ्री फोर और यहां पे वन टू थ्री फोर ऐसे, तो चार कार्बन मतलब होता है ब्यूटेन। पीछे से लगाना है तो कुछ हटाना पड़ेगा, ई को हटा दिया। चलो अब बताओ, तो यहां से अगर मैं देखता हूं कम नंबर मेरे OH को कहां से मिलता है, यहां पे जाऊंगा दूसरे नंबर पे, यहां पे जाऊंगा तीसरे नंबर पे, तो ऑब्वियस सी बात है यहीं पे जाऊंगा। तो यहां पर क्या आएगा, टू टाइम्स ऑफ OL। फिर अब मैं यहीं से जाऊंगा तो तीसरे नंबर में सी एस थ्री है, तो यहां पे क्या लिखूंगा, थ्री मिथाइल।
Three methyl butane two ol, ये इसका नॉमेनक्लेचर होगा। समझ गया ना? कितना आसान था ना भाई इसका नॉमेनक्लेचर। कोई भी किसी को डाउट है यहाँ तक? चलो एक और क्वेश्चन इसमें करते हैं, बारहवां। अब इसमें और दिमाग लगाएँगे। OH और यहाँ सी एस थ्री था और यहाँ भी सी एस थ्री लगा देता हूं एक। अब देखो क्या होगा। तो बच्चों लॉन्गेस्ट चेन देखो, आप बोलोगे भैया ऐसी ले लो, मैंने बोला था ना कि ऐसे ज्वाइंट नहीं चलेगा तो ये नहीं बनेगा, वरना ये चार कार्बन है, यहां से भी चार कार्बन बनेगा, यहां से भी चार कार्बन बनेगा, तो इससे अच्छा मैं स्ट्रेट वाली ही ले लेता हूं। तो चार कार्बन बन रहा है ना यहां पर भी। तो अब देखो, तो नंबरिंग दो, वन टू थ्री फोर, इसी को सिलेक्ट किया मैंने, वन टू थ्री फोर, ठीक है। तो चार कार्बन मतलब क्या होता है, ब्यूटेन। पीछे से लगाना है तो हटाना पड़ेगा। कौन सा लाइन सिलेक्ट किया आपने, ऐसा, क्योंकि दूसरे नंबर पे OH आता है, तो यहां पे टू ऑल आएगा। लेकिन बाकी का नंबरिंग क्या होगा, यहां से जाओगे तो तीसरे नंबर में सी एस थ्री एक है और दूसरा भी दो दो सी एस थ्री है, तो यहां पे क्या लिखोगे, थ्री थ्री डाई मिथाइल, बस नाम होगा इसका थ्री थ्री, मतलब कि एक बार थ्री में फिर थ्री में, C S three C S three दो बार है, तो डाई मतलब दो, मिथाइल का ग्रुप है, तो three three di methyl butane two ol. समझ गया अच्छे से? तो इसका नाम क्या होगा, three three di methyl butane two ol. समझ गया? कोई कोई ये थ्री थ्री को दो बार नहीं लिखते, एक ही बार लिखने का, थ्री डाई मिथाइल ऐसा भी लिख सकते हो, क्योंकि तीसरे नंबर पे दो दो मिथाइल है, तो कोई कोई इसे थ्री थ्री लिखता है, कोई कोई नहीं भी लिखता है तो भी चलेगा, थ्री कॉमा थ्री। तो मैं भी क्या करता हूँ, मैं हटा ही देता हूँ, क्या ही फर्क पड़ता है, ठीक है, नहीं भी लिखोगे तो कोई फर्क नहीं है। तो थ्री में डाई मिथाइल यानी तीसरे कार्बन में इधर से काउंटिंग चलेगी ना, क्योंकि OH को कम नंबर देना है। यहाँ पे जाता तो तीसरे नंबर पे OH आता, यहाँ पे जाऊंगा दूसरे नंबर पे OH आएगा, तो ये काउंटिंग मेरी यहाँ पे जाएगी, इसलिए तो टू टाइम्स ऑफ ऑल आया है, तो यहाँ पे जाएगी। तो ये देखो यहाँ पे three times of C S three है, तो three di methyl butane two ol बनेगा। क्या बन जाएगा यहाँ पर, three di methyl butane two ol इसका स्ट्रक्चर बनेगा। समझा ना? तो इस तरीके से आपको कितने बार सिखाऊं, बारह क्वेश्चंस हो गए अभी, और बारह ही क्वेश्चन कितने सारे हैं, कितने बार क्वेश्चंस अपन ने कर लिया। चलो और बड़ा बड़ा करते हैं। अभी हम क्या करेंगे, धीरे धीरे दो दो बार OH को लेंगे। अभी तो एक एक बार ही लिया है, अभी OH को दो दो बार लेने का। तो चलो बच्चों इसी क्वेश्चन में क्या करेंगे, इसी क्वेश्चन में एक यहां पे OH और एक यहां पर भी OH ले लो, और यहां सी एस थ्री और यहां सी एस थ्री ले लो। चलो अब गिनो, तो लॉन्गेस्ट चेन तो मेरी यही बनेगी। नंबरिंग दूंगा तो one two three four, one two three four, सबसे कम नंबर। यहां पे जाऊंगा तो दूसरे नंबर में OH आता है, यहां पे जाऊंगा तो तीसरे नंबर में आता है, तो जहां सबसे कम है दूसरा उसी को सिलेक्ट करूंगा ना। चलो चार कार्बन को बोलते हैं ब्यूटेन, पीछे से लगाना है तो कुछ हटाना पड़ेगा। तो देखो यहाँ पर, अब ये दो है ना, दूसरे पे एक OH और दूसरे पे ही दूसरा OH भी है। तो टू टाइम्स ऑफ़ डायोल इस तरीके से। आपके यहाँ पर भी ऐसे बहुत बार दिया हुआ है बच्चों। ठीक है, समझा कि नहीं समझा? तो ये याद रखना तो two times of diol di मतलब दो, ऑल मतलब हाइड्रोक्सिल ग्रुप। दूसरे नंबर पर, दूसरे नंबर के कार्बन में एक OH और एक एक इधर OH है। ठीक है, अब आगे इसी रास्ते से फिर जाएँगे जो तीसरे नंबर में C S three C S three है। तो ये तो मैंने बताया ही है कि थ्री डाई मिथाइल आएगा। समझ गया अच्छे से, क्या आएगा यहाँ पर थ्री डाई मिथाइल तो ये इसकी कंप्लीट नॉमेनक्लेचर होगी। समझ गया? तीसरे नंबर कार्बन पर दो बार दो बार मिथाइल है और मेन पेरेंट कार्बन ब्यूटेन है और दूसरे नंबर के कार्बन में दो बार OH है, यानी हाइड्रोक्सिल ग्रुप है। तो three dimethyl butane two diol, दूसरे कार्बन पर दो बार डायोल है और यहाँ पर टू ऑल तो था लेकिन एक ही ऑल था, यहाँ दो दो ऑल है, दो दो ऑल को अपन डायोल से दिखाते हैं। समझ गया? तो इस तरीके से इसका भी नॉमेनक्लेचर आपको आ गया। बच्चों ऐसे ही थोड़ी सुपरस्टार केमिस्ट्री के कहते हैं प्रशांत भैया को। समझ गया? तो ये आपको यहाँ तक का सारा टॉपिक क्लियर हो चुका है। पक्का क्लियर है कि नहीं क्लियर है? किसी को भी कोई डाउट है क्या? चलो बच्चों एक एक धमाकेदार क्वेश्चन करें क्या? एक धमाकेदार क्वेश्चन करें क्या? हेलोजन डेरिवेटिव को भी और अल्कोहल को भी दोनों को मिक्स करते हैं, करके देखने का क्या मिक्स? चलो एकदम हाई लेवल क्वेश्चन है, आ जाओ, कोई नहीं कराया रहेगा ऐसा आपको कभी भी। और यहाँ पे OH डाल देता हूँ और यहाँ पे Cl डाल देता हूँ और यहाँ पे CS3 डाल देता हूँ। ठीक है, चलो अब आपको भी पता है कि लॉन्गेस्ट चेन तो यही रहेगी, आपको भी मालूम है, क्योंकि ये भी तो हो सकती थी, लेकिन ब्रांच में क्यों लेना, अपन अच्छा वाला यही ले लेते हैं। चलो नंबरिंग कर दो, one two three four carbon को नंबर दे दिया। मेरे जो लॉन्गेस्ट चेन देते हो ना सिर्फ उसी को नंबर देने का, बाकी सब कार्बन को नंबर नहीं देने का। आप बोलोगे भैया इस कार्बन को भी नंबर देते हैं ना, नहीं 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 नहीं, नहीं मेन को ही सिर्फ नंबर देना है जिसको लॉन्गेस्ट चेन सिलेक्ट किया। फिर यहाँ से वन टू थ्री फोर ऐसे हो गया। चलो अब देखो, अब कहाँ से सबसे कम नंबर आएगा। अब आप बोलोगे भैया मैं किसको प्रायोरिटी दूँ, OH भी फंक्शनल ग्रुप है, Cl भी फंक्शनल ग्रुप है। Cl हमारे हेलोजन डेरिवेटिव का फंक्शनल ग्रुप था, OH हमारे अल्कोहल का फंक्शनल ग्रुप है, तो मैं प्रायोरिटी किसको दूँ भैया? तो अब मैं आपको बताता हूँ किसको प्रायोरिटी देने का, एबीसीडी गिनने का। एबीसीडी में सी क्लोरीन पहले आता है, सी की OH यानी कि अल्कोहल, हाइड्रोक्सिल ग्रुप OH, कौन पहले आता है? तो पहले क्लोरीन आता है, तो प्रायोरिटी किसको दोगे? Cl को। समझ गया अच्छे से मैं क्या कह रहा हूँ? प्रायोरिटी किसको मिलेगी हमेशा? Cl को प्रायोरिटी मिलेगी। समझ गया अच्छे से? तो चलो यहाँ से काउंटिंग कर लो अभी।
तो यहाँ पे सी एल है मान लो, तो कुछ नहीं फर्क पड़ता, अपने को नॉमेनक्लेचर तो करना है। अब अपने को एक बात और पता है, जो OH है वो हमेशा कहां से लगता है, पीछे से लगता है। OH हमेशा कहां से लगता है, पीछे से। और जो Cl है वो हमेशा कहां से लगता है, आगे से। समझ गया अच्छे से मैं क्या कह रहा हूं? तो जो हमारा Cl है वो कहां से लगता है, आगे से, क्लोरो। तो बस कुछ नहीं, मेन कार्बन गिनो पहले, चार होता है, तो यहां पे क्या बन जाएगा जरा देखो अच्छे से बच्चों, बड़ा नाम आएगा। तो चार कार्बन मतलब ब्यूटेन, ब्यूटेन पीछे से वाले को ई हटा दो और दूसरे नंबर में ऑल लगा दो, ठीक है। Then उसके बाद ये हो गया हमारा, क्लियर है। फिर हमारा ये सी एच थ्री है, क्या है ये हमारा सी एच थ्री है यहां पर, और कितने नंबर पर है, यहां से काउंटिंग किया तो तीसरे नंबर में आएगा। तो यहां पे मैं क्या डाल दूंगा, अब देखो बच्चों उसमें भी, उसमें भी ये भी आगे से लगता है, ये भी आगे से लगता है। तो हमेशा अपन पहले फंक्शनल ग्रुप लिखते थे ना, क्लोरो then methyl, तो पहले मैं किसको लिखूंगा, क्लोरो को, है ना। तो टू नंबर पे क्लोरो एंड थ्री नंबर पे मिथाइल, ये इसका नॉमेनक्लेचर होगा। इसलिए कह रहा था कि हाइड्रोक्सिल जो हमारा सिस्टम था ना हमारा, इसको उठा के यहां डाल देता हूं, ये देखो ये, ये इसका नॉमेनक्लेचर होगा, समझ गया। इसलिए मैं कह रहा था कि जो इसका पूरा मेन सिस्टम है ना वो आपको पता होना चाहिए। हाइड्रोक्सिल ग्रुप का जो पूरा मेन था वो आपको, मतलब हैलोजन डेरिवेटिव का चैप्टर आपको सीखना पड़ता, वो सीख लो जाकर के, ठीक है। तो आपको समझेगा, क्लोरो को पहले लगाया टू क्लोरो, फिर मिथाइल लगाया तीसरे नंबर पर, और चार कार्बन है ब्यूटेन, और दूसरे नंबर पे ऑल है, ब्यूटेन टू ऑल। तो इतना हाई लेवल हो गया, थोड़ा हार्ड हो गया भाई, है ना। तो ये मैंने जानबूझ के सिखाया कि आपको सीटी वगैरह में ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं तो आपको पता होना चाहिए। आसान आसान तो कोई भी कराता है, आसान तो मैंने ऐसे ही सिखा दिया है, समझ गया। ये आईयूपैक नेम आपको अच्छे से, किसी बच्चे को यहाँ पर कोई भी डाउट है क्या? सो बच्चों two chloro three methyl butane two ol आपको याद हो गया है क्या? चलिए यहां तक की बातें क्लियर हो गई हैं, पक्का क्लियर है। इसी बात पर हार्ट भेज दो इस वीडियो के अंदर, चलो जल्दी से। अब बच्चों यहां तक मैंने आपको सब सिखा दिया। अब चलो आपके बुक के कुछ क्वेश्चंस को ले लेते हैं, जो आपके बुक में कुछ क्वेश्चंस दिया हुआ है, ठीक है। देखो तो अब मैं यहाँ पे अगर आपको बताऊं तो जरा आप खुद ही ध्यान से देखना बच्चा पार्टी। ये देखो, ये तो मीथेनॉल है, मैंने करवाया है। फिर ये इथेनॉल है, ये भी मैंने करवाया है। फिर ये वाला देखो प्रोपेन वन ऑल भी मैंने करवाया है, प्रोपेन ब्यूटेन टू ऑल भी मैंने करवाया है कि नहीं करवाया है, इसका स्ट्रक्चर भी। फिर देखो ना, अरे देखो ना बच्चों, यहाँ पे पहले कार्बन में ये अटैच है, तो एक दो तीन चार कार्बन है, ब्यूटेन टू ऑल बनेगा। फिर इसको देखो, ये two methyl propane one ol भी मैंने करवाया है, ये भी करवाया है, बट चलो फिर, अरे two methyl propane two ol तो करवाया ही है, करवाया कि नहीं कराया, सब तो कराया है। चलो आप मुझे बताओ मैं कौन सा स्ट्रक्चर कराऊं, बट आप कमेंट में करोगे तो कैसे मुझे पता चलेगा। तो चलो एक काम करता हूं, मैं इसको इसको और इसको इसको सबको करा देता हूँ। लास्ट के भी करवा देता हूँ, ठीक है? लास्ट के। तो एक काम करता हूँ, पहले इसको करा देता हूँ। आ जाओ। तो सबसे पहले इसी को करा देता हूँ। आजा प्यारे पास हमारे काहे घबराए काहे घबराए। चलो देखो। तो देखो यहाँ पर इसको कैसे करोगे देखो भाई, करना ही तो है। तो देखो यहाँ पर लॉन्गेस्ट चेन मेरी ये भी बन सकती है और लॉन्गेस्ट चेन मेरी ये भी बन सकती है। तो कोई भी एक लॉन्गेस्ट चेन तो लेनी ही पड़ेगी। तो इसी को चलो मैं लॉन्गेस्ट चेन ले लेता हूँ। तो यहाँ से लॉन्गेस्ट चेन पहले ड्रॉ तो कर लो। रेड लेना पड़ेगा। लॉन्गेस्ट चेन ड्रॉ तो कर लो। अब नंबरिंग दे दो। तो वन टू थ्री और यहाँ से गिनोगे तो वन टू थ्री। अब आप इस तरफ़ से जाओगे कि इस तरफ़ से जाओगे? आपके ऊपर है। ठीक है, ध्यान देना अच्छे से। सो बच्चों, अभी हर एक चीज़ को समझना है, अच्छे से क्लियर करके चलना है और चीज़ों को ध्यान देना है। देखो तो अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ तो दूसरे नंबर में OH आता है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ तो दूसरे नंबर में OH आता है तो कोई मतलब ही नहीं नंबरिंग का। दोनों जगह से सेम ही आ रहा है मेरे OH को। अब नंबरिंग दे दो, तीन कार्बन मतलब होता है प्रोपेन। प्रोपेन पीछे से लगाना है क्योंकि OH ग्रुप है तो दूसरे नंबर पे ऑल है तो प्रोपेन टू ऑल बन गया। Then उसके बाद हमारा यहाँ पर दूसरे नंबर पर ही, दूसरे नंबर पर ही OH ग्रुप है हमारा। दूसरे नंबर पर ही बच्चों यहाँ पे सी एस थ्री लगा हुआ है, मिथाइल जिसे कहते हैं। तो यहाँ पे क्या बनेगा, two methyl propane two ol, ये इसका नेम बनेगा। समझ गया ना? देखो ना, दूसरे नंबर पर ही सी एस थ्री भी है, तो मिथाइल को तो हमेशा पहले ही लिखते हैं और प्रोपेन को हमेशा बाद में लिखते हैं, तो प्रोपेन टू ऑल। अपनी खुद की भी अंडरस्टैंडिंग बनाओ, तभी आपको हर एक चीजें समझ में आएँगी, वरना नहीं। तो ये देखो, इसका नोमेनक्लेचर भी मैंने आपको करवा दिया। कोई डाउट है यहाँ तक? इसका भी आपको हो गया, समझ गया अच्छे से, two methyl propane two ol. चलो अभी इसका करके दिखाता हूं, आ जाओ। इसका भी मैंने करवाया ही है, बट स्टिल आ जाओ कर ही लेते हैं, क्योंकि आप सब बच्चे हो, नन्हे मुन्ने बच्चे हो, हो सकता है आपको ना आए। सही बात है कि नहीं? सही बात है। चलो आ जाओ, इसका भी कर लेते हैं। देखो इसका कैसे करोगे, यहां ध्यान रखना। तो ये पहला कार्बन है, दूसरा कार्बन, कहीं से भी काउंट करो, अगर यहां से करते हो तो, अगर यहां से करते हो तो ये पहला कार्बन है, दूसरा कार्बन। तो यहां पर क्या आएगा, दो कार्बन का मतलब होता है ईथेन, पीछे से लगाना है तो ई को हटा दो, और दो बार है ना तो वन, और दूसरे पर भी है, कितने हो गए, डायोल, तो इथेन वन टू डायोल बनेगा। अगर मैं यहां से काउंट करूं तो पहला दूसरा आएगा, यहां से काउंट करूं तो भी पहला दूसरा आएगा, तो नंबरिंग का तो मतलब नहीं निकला। तो पहले और दूसरे में कौन है, ऑल ग्रुप अटैच है, तो मीथे इथेन में है ना, तो इथेन के पहले और दूसरे नंबर में, तो वन कॉमा टू, दो डिजिट के बीच में कॉमा आता है, हाइफन मत डाल देना। तो वन कॉमा टू दो बार ऑल है, एक, दो तो डाई ऑल डाई ऑल देखो ना डाई ऑल है ना? तो इसका भी नॉमेनक्लेचर आपको आ गया। इथेन वन टू डाइऑल समझ गया अच्छे से? तो इस तरीके से बच्चों आप लोगों को ध्यान में रखना है कि कैसे हर एक क्वेश्चन आपके आंसर देते हैं, ये भी हो गया। चलो बच्चों एक डबल बॉन्ड का करते हैं। डबल बॉन्ड का मैंने आपको नहीं सिखाया, है ना? आ जाओ डबल बॉन्ड का एक करके देखते हैं क्या आता है। बहुत हाई लेवल हो जाएगा ये। मैं अपने मन से पहले कराऊँगा, फिर उसके बाद। तो मान लो देखो बच्चों, कार्बन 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 कार्बन, और अगर मान लो यहाँ सी एस थ्री जोड़ दूँ, और अगर मान लो यहाँ पर ओ एच जोड़ दूँ तो नॉर्मल इसका नाम क्या आता है बताओ आप लोग ही। ये लॉन्गेस्ट चेन होगी, और चार कार्बन मतलब होता है ब्यूटेन, ई हटा दूँगा, वन पे मेरा आ जाएगा ऑल। अरे अब तो आपको सीख जाओ यार, वन नंबर पे ऑल आएगा। और अगर मैं यहाँ से काउंटिंग करूँ तो वन टू थ्री, तो तीसरे नंबर पे मिथाइल है, तो थ्री पे क्या आएगा? मिथाइल, तो three methyl butane one ol, butane one ol, three methyl butane one ol बन जाएगा। समझ गया? चलो अब इसी नाम में क्या करूँगा, इसी नाम में मैं क्या करने जा रहा हूँ, समझ गया? और यहाँ पे सी एस थ्री वैसे ही रहने दूँगा। क्लियर है? अब बताओ बच्चों कैसे आप, लॉन्गेस्ट चेन तो आपकी बन गई है, लॉन्गेस्ट चेन तो यही बनेगी, पक्का है। चार कार्बन मतलब ज़्यादा कार्बन की लॉन्गेस्ट चेन, ये तो पक्का है। लॉन्गेस्ट चेन के बाद अब आप मुझे बताओ कि आप नंबरिंग कैसे दोगे। चलो तो मैं one two three four, one two three four, जितने बच्चों ने हेलोजन डेरिवेटिव का वीडियो देखा होगा उनको समझ जाएगा, लास्ट लास्ट में एकदम समझेगा। नहीं कि हेलोजन डेरिवेटिव में मैंने लास्ट लास्ट में एकदम बताया था, वीडियो एक घंटे चालीस मिनट की थी और उसमें मैंने लास्ट में समझाया था डबल बॉन्ड के बारे में। तो जरा समझना अच्छे से, कभी भी अगर मान लो मैं यहाँ से काउंट करता हूँ तो डबल बॉन्ड मेरा दूसरे नंबर पे आता है। भाई कार्बन के अंदर डबल बॉन्ड को भी लोकेशन देना पड़ेगा कि डबल बॉन्ड कहाँ पर है। सिंगल बॉन्ड होते हैं तो बहुत आसान होता है, डबल बॉन्ड आते हैं तो फंस जाते हो आप लोग। तो डबल बॉन्ड को भी तो आपको नेमिंग देनी पड़ेगी ना, ठीक है, डबल बॉन्ड को भी तो नेमिंग देनी पड़ेगी। तो डबल बॉन्ड को अगर मैं यहाँ से काउंट करूँ तो दूसरे कार्बन में मेरा डबल बॉन्ड है, अगर मैं यहाँ से काउंट करूँ तो भी दूसरे कार्बन में मेरा डबल बॉन्ड है। तो डबल बॉन्ड का झंझट खत्म हो गया, वो तो दूसरे बॉन्ड में, दूसरे कार्बन में ही आ रहा है। तो अब किसको प्रायोरिटी दोगे? OH को। अब बोलोगे भैया हम तो हमेशा OH को ही प्रायोरिटी देते थे, अब डबल बॉन्ड को क्यों? तो भैया बिल्डिंग किसके ऊपर, बिल्डिंग में हम रहते हैं और बिल्डिंग ही मेन है ना, तो कार्बन नहीं होता तो OH कहाँ अटैच होता, तो कार्बन ही तो मेन है। तो पहले प्रायोरिटी कार्बन को देने का कभी भी लॉन्ग चेन के अंदर डबल बॉन्ड को। तो कार्बन का अगर आपने डबल बॉन्ड को प्रायोरिटी दी, उसके बाद सारे functional group, functional group, functional group आएँगे जो भी रहेंगे, फंक्शनल फंक्शनल ग्रुप सब बाद में आएँगे। पहले आप अंदर की बॉन्डिंग को प्रायोरिटी दोगे, फिर आप OH को दोगे जो हमारा फंक्शनल ग्रुप है। उसमें भी अगर मान लो यहाँ Cl attach होता तो अल्फाबेटिकल ऑर्डर में पहले सीएल आता, फिर हाइड्रोक्सिल ग्रुप यानी एच आता। समझ गया अच्छे से? तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो नंबरिंग कहीं से भी कर लो तो चार कार्बन है। चार कार्बन का मतलब होता है ब्यूटेन। लेकिन अब यहाँ ब्यूटेन लिखूँगा क्या? ब्यूटीन लिखूँगा ना, क्योंकि डबल बॉन्ड का मतलब होता है ईन, है ना? तो यहाँ पे क्या लिखूँगा? पूरा का पूरा हटेगा और ब्यूटीन बनेगा। लेकिन ब्यूटीन में ईन यानी डबल बॉन्ड, ईन का मतलब होता है डबल बॉन्ड, और डबल बॉन्ड कितने नंबर के कार्बन में है? दूसरे नंबर में, दूसरे नंबर में है। तो मैं काउंटिंग यहाँ से करूँगा क्योंकि मुझे पहला नंबर OH आ रहा है, तो यहाँ से काउंटिंग करूँगा तो दूसरे नंबर में मेरा डबल बॉन्ड है। तो टू टाइम्स ऑफ ईन, समझ गया? ब्यूट टू ईन है ये, ब्रांच चेन बन गई। ये पूरी ब्रांच चेन का नाम हो गया but two ene. Halogen derivative देख लो, पहले ही कह रहा हूँ। अब इसमें किसको नॉमिंग देनी है? OH को नेमिंग देनी है, और OH हमेशा पीछे लगता है, तो पीछे से लगाओगे तो कुछ तो हटाना पड़ेगा, तो मैंने ई को हटा दिया। और यहाँ पर पहले नंबर में कौन है? ऑल है, तो but two ene one ol ऐसा बनेगा। और फिर हम नेमिंग देंगे किसको? अपने इस ग्रुप को, और इसका नाम क्या होगा? सी एस थ्री, या कि मिथाइल है। तो ये कितने नंबर में है हमारा? ये हमारा है तीसरे नंबर में, क्योंकि काउंटिंग तो यहीं पे चल रही थी। तो थ्री मिथाइल, तो ये इसका प्रॉपर नॉमेनक्लेचर होगा, three methyl but two ene one ol. <laughs> समझ गया अच्छे से? इतना हाई लेवल नाम होगा, क्योंकि आपको यहाँ पर डबल बॉन्ड का भी तो नॉमेनक्लेचर करना है। तो डबल बॉन्ड का तो ब्यूट मतलब चार कार्बन, दूसरे नंबर पे ईन है मतलब कि डबल बॉन्ड है, और उसमें भी फिर पहले कार्बन में, फर्स्ट नंबर के कार्बन में ऑल है, और उसमें से तीसरे कार्बन में सी एस थ्री है। तो ये इसका प्रॉपर नॉमेनक्लेचर होगा। बताओ जिसको जिसको समझा है कमेंट बॉक्स में लिखो सुपरस्टार केमिस्ट्री के सुपरस्टार प्रशांत भैया OP in the chat, heart भेज दो, लाइक करो वीडियो को फटाक से। समझ गया यहाँ तक बच्चों अच्छे से? तो ये था हाई लेवल क्वेश्चन भाई। अब आपके बुक का क्वेश्चन करते हैं इसी के ऊपर, आ जाओ। तो अब ये क्वेश्चन को उठाता हूँ, जिसको पहले तो समझना ही हार्ड है, है ना, कितना ऐसा घाई घाई में दिया है ये लोग, क्या प्रॉपर अच्छे से नहीं लिख सकते थे? आ जाओ, पहले इसको कंडेंस फॉर्म में है तो डिकंडेंस कर लो। देखो ये कार्बन दिख रहा है ना, तो ये कार्बन से ही डिकंडेंस होगा। तो कार्बन से डबल बॉन्ड है, ऊपर एच दे दिया और यहाँ पे सी एस थ्री दे दिया। फिर यहाँ कार्बन आएगा, है ना, ये डबल बॉन्ड के बाद ये कार्बन, तो कार्बन आएगा, फिर इस कार्बन में एच है, फिर सी आएगा, फिर ऊपर दो एच है और यहाँ पे ओ एच है। ऐसा इसका नेमिंग है। अरे ये भी वही बन रहा है। तो देखो अब इसका सबसे पहले तो आप लोग लॉन्गेस्ट चेन सिलेक्ट करो, this is the longest chain. अब इसको नंबरिंग दे दो, तो वन टू थ्री फोर यहाँ से वन टू थ्री फोर अब आप बताओ कहाँ जाओगे? यहाँ से काउंटिंग करोगे कि यहाँ से काउंटिंग करोगे? तो सबसे पहले प्रायोरिटी देनी है डबल बॉन्ड को। यहाँ पे अगर मैं ऐसे जाता हूँ तो दूसरे नंबर में डबल बॉन्ड आता है। अगर यहाँ पे जाता हूँ तो भी दूसरे कार्बन में डबल बॉन्ड आता है। यहाँ पे जाऊँगा तो भी दूसरे कार्बन में डबल बॉन्ड और यहाँ पे जाऊँगा तो भी दूसरे कार्बन में डबल बॉन्ड। तो अब किसको प्रायोरिटी दूँगा? OH को। यहाँ पे जाऊँगा तो चौथे नंबर में OH आता है। यहाँ पे जाऊँगा तो पहले नंबर में OH आता है तो यहीं से जाऊँगा। चार कार्बन मतलब क्या होता है? ब्यूटेन। लेकिन यहाँ डबल बॉन्ड है ना तो इसीलिए ब्यूटेन नहीं आएगा, ईन आएगा। तो ब्यूटीन। अब ब्यूटीन का भी लोकेशन आपको बताना पड़ेगा ना तो ब्यूटीन का लोकेशन भी आपको बताना ही पड़ेगा। तो क्या करोगे? ब्यूट लिखने का सिर्फ़, और दूसरे नंबर में कौन है? ईन है, ब्यूटीन। समझ गया? आप किसको नॉमेनक्लेचर दोगे? अब OH को डालो। तो OH हमेशा अल्कोहल है, पीछे से लगता है तो ई को हटा दो, और पहले नंबर में ऑल आएगा तो butane, but two ene one ol, ये इसका नॉमेनक्लेचर होगा सिर्फ़। आप लोग भैया सी एस थ्री को नहीं दोगे क्या? अरे भैया ये खुद ही लॉन्गेस्ट चेन में सिलेक्ट हो गई है ना, तो ये सी एस थ्री कभी भी आप ब्रांच थोड़ी रह गई है, अब इसके जैसा ब्रांच थोड़ी रह गई है। हमारी मेन लॉन्गेस्ट चेन के अलावा जब रहता है तब उसको हम यहाँ लिखते हैं। ये खुद ही खुद ही हमारी पूरी की पूरी कार्बन हमारी ब्रांच चेन ना रह के लॉन्ग चेन में आ गई है। तो समझ गया? अब देखो क्या यही इसका यहाँ लिखा है, ये एग्जैक्टली देखो भाई यहाँ पे आंसर आ गया। समझ गया अच्छे से मैं क्या कह रहा हूँ? समझ गया अच्छे से बच्चों मैं क्या कह रहा हूँ? तो ये आप लोगों को ध्यान देना है। Clear? But two ene one ol. <laughs> ऐसे हमारे ये हो गया हमारे अल्कोहल का नॉमेनक्लेचर, अल्कोहल का। अब हम लोग पढ़ेंगे बच्चों फिनॉल का, क्योंकि इस वीडियो लेक्चर में अल्कोहल और फिनॉल दोनों का पढ़ना था ना। फिर ईथर का मैं अगले वीडियो में आपको पढ़ाऊँगा, ठीक है। तो अभी हमें पढ़ना है किसका, अब पढ़ेंगे फिनॉल का। तो बच्चों बच्चों बताओ बच्चों, किसी को भी ऐसा आएगा जिसको ना समझाओ? हर एक स्टूडेंट को पूरा क्लियर हो चुका है, और मैं जानता हूँ अच्छे से कि क्लियर हो चुका है। समझ गया अच्छे से पक्का? किसी को कोई डाउट है क्या? Anybody guys? IUPAC name alcohol का हर एक बच्चों को आ गया है। कॉमन नेम बच्चों आप लोग याद कर लेना, आपको ये याद ही करना पड़ेगा, प्लीज याद कर लेना प्लीज। समझ गया अच्छे से? ये आपको याद करना पड़ेगा स्ट्रक्चर के साथ। इसमें से मैं आपको कुछ बता देता हूं, कुछ ट्रिक बता देता हूं। जैसे अगर एन है ना, एन मतलब नॉर्मल होता है, तो अगर स्ट्रेट चेन है, स्ट्रेट सीधा सीधा, तो उसमें एन लगाने का। चार तीन कार्बन मतलब प्रोपाइल अल्कोहल डायरेक्टली। अगर मान लो दूसरे नंबर में OH है, देखो ना एक दो तीन चार, दूसरे कार्बन में OH है, तो सेक लगाने का सेक। अगर मान लो सी एस थ्री यहाँ आ जाए और OH यहाँ पे आ जाए तो आइसो।
अगर मान लो सी एस थ्री चारों तरफ आ जाए और बीच वाले में ओ एच है तो टर्ट, ऐसे याद रखने का। तो ये थोड़ा सा याद कर लेना, बाकी कॉमन नेम तो आसान है भाई, ये चारों का ही बस हार्ड है, बाकी सब आसान है, बाकी सब आपको समझ भी जाएगा। ये सब आपको याद करना पड़ेगा विद स्ट्रक्चर, एग्जाम में आ भी सकता है। इथिलीन ग्लाइकॉल आ गया तो आपको ये पता होना चाहिए कि इथिलीन ग्लाइकॉल ये होता है। 2017 के पेपर में आया था जब मैंने द-, बारहवीं दी थी, मैंने बारहवीं 2017 में दिया था, तो इथिलीन ग्लाइकॉल आया था। इसका स्ट्रक्चर बनाओ, यही था भाई। सोचो, आपको इसीलिए कह रहा हूं कि याद कर लो, ये, ये सब याद कर लो, समझ रहे हो। ग्लिसरॉल वगैरह, ये, आ, क्रोटोनिल अल्कोहल, तो but two in one all होता है, ये क्रोटोनिल अल्कोहल यहाँ पे है। तो ये सब आपको याद करना पड़ेगा बच्चों। कॉमन नेम तो याद ही करना पड़ेगा, कोई रास्ता नहीं है। I am really sorry, मेरे पास कुछ ऑप्शन होता तो मैं पक्का सिखाता आपको। जो बच्चे शुरू से बचपन से पढ़ते हैं उनको तो अब यहाँ भी देख लो, cresol, nitrophenol, catechol, resorcinol, hydroquinone, phloroglucinol, pyrogallol, <laughs> pyrogallol देख लो, पायरोगेलॉल, गेलॉल इधर है, समझ गया ना। तो आईयूपैक नेम तो मैं चिंदी सिखा दूंगा आपको, ये सब याद करना पड़ेगा, कोई चांस नहीं है। I am really sorry. अब कैटिकॉल ये आपको याद करना पड़ेगा, आई कॉमन नेम है, समझ गया ना अच्छे से। तो कॉमन नेम आप सबको आपके मम्मी पापा की कसम है, आप सभी को कॉमन नेम फिनॉल का याद करना ही है, ये एग्जाम में आता है। डायरेक्टली कैटेकॉल दे देगा तो इसका रिएक्शन समझने का, रिसोर्सिनॉल तो ये अगर आप याद नहीं करोगे आपके मम्मी पापा की कसम है आपको। देखते कितने लोग मम्मी पापा की कसम को मानते हैं, <laughs> याद रखना। चलो अब आईयूपैक नेम फिनॉल का सीखते हैं, जल्दी खत्म, 10 मिनट लगेगा। चलो ठीक है, आ जाओ। अब फिनॉल का आईयूपैक नेम करते हैं, लेट्स बिगिन, आ जाओ। सो अभी तक किसका था? अल्कोहल का। अब फिनॉल, अब एग्जैक्टली ये फिनॉल क्या होता है चलो पहले ये जानते हैं भाई, तभी तो फिनॉल का आईयूपैक नॉमेनक्लेचर करेंगे। तो पहले फिनॉल क्या है वो जान लो, जरा ध्यान देना अच्छे से। तो फिनॉल में जैसे कि आप सबको पता है कि ये है हमारी बेंजीन रिंग, ये बेंजीन रिंग है, ये ऐसे भी दिखती है, हर तरह से आपको सिखा देता हूं जिससे कि कल को आपको कोई डाउट ना रहे और एनआई के बच्चों को हमारे कोई हरा ना पाए। ये देखो, तो अगर बच्चों इस बेंजीन रिंग में मैं यहां पर कहीं पर भी एक जगह पे OH डाल दूं तो बस फिर क्या है, फिर ये क्या बन जाएगा, फिनॉल बन जाएगा। इसे ही हम फिनॉल कहते हैं। मैंने आपको सिखाया भी था लेक्चर 1 में कि फिनॉल क्या होता है, समझ गया ना। ये और लिख देता हूं, दोनों का मतलब सेम है, समझ गया ना, समझ गया। कभी-कभी अपन इसको ऐसे भी दिखाते हैं, बेंजीन के स्ट्रक्चर को अपन ऐसा भी दिखाते हैं। ये सब एक ही बात है। क्लियर हो गया? ये सब हमारे फिनॉल कहलाएँगे। समझ गया बच्चों मैं क्या कह रहा हूँ? ये सब हमारे क्या कहलाएँगे? फिनॉल कहलाएँगे। बच्चों, फिनॉल का आईयूपैक नेम बेंजीन है ना, बेंजीन। बेंजीन है ना ये बेंजीन। तो बेंजीन है और इसको कौन सा ग्रुप कहते हैं? अल्कोहल ऑल। ऑल होता है ये। ऑल हमेशा पीछे से लगता है। तो इसीलिए हम इसको पीछे से लगाएँगे ई हटा करके और ये लग जाएगा ऑल। तो ये नाम होगा बेंजीनॉल। ऐसे ही बच्चों, आपको पता है फिनॉल में भी ये असली में होता है फेनिन। फेनिन होता है फेनिन। लेकिन इसका बहुत हाई लेवल चीज़ है, पूरे इन को ही हम हटा देते हैं और पूरे इन को हटा के हम यहाँ पे ऑल लगा देते हैं। ये बात ध्यान देना अच्छे से, तो ये आपको कोई नहीं सिखाएगा। समझ गया? तो बेंजीनॉल याद रखना, चाहे तो फिनॉल बोलो, चाहे तो बेंजीनॉल बोलो, बात एक ही है। आपकी चॉइस है कि आपको क्या कहना है, फिनॉल बोल दो या बेंजीनॉल बोल दो, कोई मार्क्स आपका काट नहीं सकता, दोनों मतलब सेम है। तो हम लोग आईयूपैक नोमेनक्लेचर में कहीं फिनॉल यूज़ करेंगे, कहीं बेंजीनॉल यूज़ करेंगे। ठीक है, बहुत ध्यान से समझना, बहुत आसान टॉपिक है। मतलब कभी भी अगर आपको ये पूरा दिख गया ना, इसका पूरा नाम ही है फिनॉल, इसको ऐसे समझो, इस पूरे को ही फिनॉल कहते हैं। अब इसमें अगर कोई और ऐड होगा ना तो उसको फिर हम लोग नाम देंगे, और ये मेन ब्रांच रहेगी फिनॉल। समझ गया? ये पूरी मेन ब्रांच क्या रहेगी? फिनॉल रहेगी। फिनॉल बोलो या बेंजीनॉल बोलो यार, आपकी चॉइस है। समझ गया अच्छे से? चलिए पक्का शुरू करूँ अभी, कोई डाउट है यहाँ तक? चलो लेट्स बिगिन, आ जाओ। तो अब हम लोग यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों को समझते हैं। पक्का? चलो आ जाओ, सुनना आओ, आ जाओ। तो सबसे पहला आपको नोमेनक्लेचर किसका था? बेंजीनॉल का। एक बार और बना देता हूँ। ये होता है हमारा फिनॉल, इसको आप लोग बेंजीनॉल भी कह सकते हो, ये ध्यान देना, समझ गया? फिर इसके बाद आपके सामने एक नया स्ट्रक्चर और लेता हूँ, इसमें OH ऊपर है और मान लो यहाँ पर सी एच थ्री ग्रुप है, सी एच थ्री ग्रुप है। तो आप सबसे पहले नोमेनक्लेचर किसका करोगे? ये मेरा पूरा फिनॉल है, समझ गया? तो यहाँ पे क्या आएगा? ये आएगा फिनॉल, और पहली प्रायोरिटी भी हमेशा इसी कार्बन को देने का, वन, फिर ये दूसरा नंबर आएगा, समझ गया ना? तो यहाँ पे क्या आएगा? टू पे कौन है? मिथाइल, तो ये आंसर आएगा टू मिथाइल फिनॉल। समझ गया कि नहीं समझ गया? फिनॉल बोलो, बेंजीनॉल बोलो, एक ही। ये फिनॉल की जगह में आप बेंजीनॉल भी लिख सकते थे। और कभी भी OH ग्रुप जहाँ रहेगा उसको पहला नंबर देने का। बेंजीन का बहुत आसान है, छह कार्बन तो होते ही है राउंड में, है ना? एक दो तीन चार पाँच छह, देखो ना आप लोग यहाँ पर खुद ही, एक दो तीन चार पाँच छह, जितने कॉर्नर उतने कार्बन, समझ गया ना? ध्यान देना। तो ये पूरा फिनॉल ही है तो सीधा फिनॉल लिखो ना भाई। ये पूरा ही फिनॉल है, फिनॉल लिख दिया। और उसमें जो जुड़ा है उसको, उसका लोकेशन बता दिया कि मिथाइल जुड़ा है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन अब नेक्स्ट क्वेश्चन कैसे आंसर दोगे देखो। तो ये मान लो मेरा OH है और मैंने यहाँ भी OH डाल दिया। अब दो दो OH डाल दिया मैंने। अब क्या करोगे? अब तो आप फंस गए कि अगर मान लो आप ऐसा सोचोगे कि ये तो मेरा फिनॉल है तो फिर आप सिर्फ़ इसको कैसे नाम दोगे? सिर्फ़ ऐसा रहता है क्या कि ओवर टू ऑल फिनॉल ऐसे नाम दोगे? टू ऑल फिनॉल ऐसा नाम दोगे? पगला गए हो। ऐसा नाम नहीं होता। और कभी भी ऐसा भी नहीं होता कि फिन टू ऑल ऐसा भी नहीं होता, फिन नहीं होता। तो इसीलिए हम दूसरा यूज़ करेंगे बेंजीन नाम। बस यही कंफ्यूजन दूर करना था आपका। समझ गया अच्छे से? तो लॉजिक लगाओ बच्चों, रट्टा मत मारो। तो ये अगर ओ या देखो बाकी सब तो यहाँ लिख सकते हो, ऑल थोड़ी लिख सकते हो, वो भी तो खुद एक फंक्शनल ग्रुप है। तो ऑल को तो आप लोगों को वही बेंजीन के पीछे ही डायोल करके देना पड़ेगा। तो आ जाओ फिर लिखते हैं। तो पहले नंबरिंग कर दो, तो वन, अब देखो इसमें क्या रहेगा, इसमें क्या रहेगा, ये वन नंबर, ये टू नंबर। तो क्या आएगा यहाँ पर, बेंजीन। तो बेंजीन में पीछे से लगाएँगे तो ई हटाएगा। पहले और दूसरे नंबर पे कौन है, दो बार ऑल है, तो बेंजीन वन टू डायोल। इसका इस तरह से स्ट्रक्चर बनेगा। समझ गया अच्छे से? बेंजीन में पूरा देखो मेन रिंग कौन सी है, अब यहाँ पर हमने मेन रिंग की बात कर दी, ये हमने इस रिंग की बात की, दोनों OH को हमने यहाँ डाला और बेंजीन की रिंग को पकड़ा। ये मेरी जो मेन, मेरी जो मेन बेंजीन की रिंग है उस पर हमने ध्यान दिया इस बार। हमने इस बार पूरे अल्कोहल को नहीं पकड़ा, हमने OH को छोड़ दिया यहाँ पर दोनों को। समझ गया? क्योंकि दो दो OH थे ना भाई, और दोनों को अपन ऐसे मान लो एक को फिनॉल अगर ले लेता तो टू ऑल और ऐसे फिनॉल थोड़ी लिख सकता हूं, ये अभी ऐसा कभी नहीं होता। समझ गया अच्छे से? ध्यान देना इस चीज को, और यही चीज आपको सिखानी थी। तो बच्चों कभी भी ध्यान देना, अगर एक अब लॉजिक आपके माइंड में ट्रिक बताता हूं, अगर इस बेंजीन रिंग में सिर्फ एक OH अटैच रहे, ओनली एक OH, पूरे रिंग में सिर्फ एक OH मिले, तो आप फिनॉल यूज कर सकते हो, वरना मैं तो बोलूँगा बेंजीनॉल ही हमेशा यूज करो, कभी गलत ही नहीं होगा। समझ गया अच्छे से? हमेशा इसको बेंजीन रिंग ट्रीट करो और बाकियों को हमेशा यहाँ पर बेंजीनॉल लिखो। समझ गया अच्छे से? हमेशा यही बोलूँगा मैं, बेंजीनॉल। तो अगर बेंजीनॉल के फॉर्म में इसका नेमिंग आप करते तो कैसा नेमिंग होती? अगर आप सब बच्चों यहाँ पर इसको सिर्फ बेंजीन समझते, अगर आप सब इसको बेंजीन समझते, चलो अलग से बता देता हूं, अगर सब आप इसको बेंजीन समझते तो इसका कैसे स्ट्रक्चर बनता?
अगर आप इसको सिर्फ बेंजीन समझते तो इसका नाम क्या आता? देखो यहां पर तो क्या ही आता आपको पता है, हमेशा प्रायोरिटी तो अल्कोहल को ही देनी है नंबरिंग के टाइम पे और बाकी सबको दूसरा, समझ लो। अब ऐसा तो करोगे नहीं कि यहां से काउंटिंग करको इसको लेके छठवां नंबर दोगे, पहले इसको फिर दूसरा इसको दोगे, ठीक है। देखो अब यहां पर क्या करोगे, तो टू नंबर पे तो मिथाइल ही आएगा और यहां पर क्या आएगा, बेंजीन वन ऑल, ऐसा benzene one ol, but one को दिखाते नहीं है इसीलिए बेंजीन ऑल भी सीधा लिख सकते थे आप लोग। तो ऐसा नाम वही है, बस काम अलग, मतलब नाम अलग अलग है, स्ट्रक्चर वही है। तो बस इतना याद रखो कि अगर पूरे फिनॉल को सिर्फ तभी ले सकते हो जब एक ही ओएच हो, इसीलिए मैं हमेशा सिखा रहा हूं कि आप हमेशा बेंजीन लो ना, कभी गलत ही नहीं होगा। चलो और भी क्वेश्चन देखते हैं एक दो ऐसे ही। तो मान लो अभी यहां पर ये OH दे दिया और यहां पर OH दे दिया और यहां पर सी एस थ्री दे दिया। अब इसका नेमिंग कैसे करोगे? तो आप सबको याद रखना है, अब कुछ भी दो दो OH आ गया, अब दो OH आए ना आए हमेशा मैं बेंजीन ही लूंगा, चाहे कोई मैं फिनॉल फिनॉल लेके कंफ्यूज नहीं करूंगा आपको, समझ रहा है। ये पूरा एक सिंगल OH रहता तो फिनॉल लेने रहता है, अगर मान लो दो दो OH आ गया तो फिर हमेशा बेंजीन लेने का, बेंजीनॉल। तो फिर ट्रीट कैसे करोगे, ये सिर्फ बेंजीन रहेगा और ये पूरा फिनॉल होता है, पता है ना। तो जब दो दो रहेंगे तो सिर्फ इतना ही ट्रीट करने का, इसको बेंजीन मानने का, समझ गया। चलो आ जाओ अब यहाँ पे नेमिंग कैसे करेंगे। तो मेन तो मेरा बेंजीन मैंने मान लिया, मेन तो मेरा मैंने बेंजीन मान लिया, बेंजीन बेंजीन मान लिया, इसको ई हटाऊंगा और नंबरिंग कर दो अब फटाफट। तो पहला दूसरा तीसरा ऐसा तो करोगे नहीं, क्यों, कितना ज्यादा नंबर हो जाएगा, इसको पांचवा नंबर मिलेगा, इसको छठवां, ज्यादा नंबर नहीं देना होता, कभी भी कम नंबर दो। तो देखो यहाँ पे क्या आएगा, पहला इधर से काउंट करो, दूसरा तीसरा ऐसे। तो अब यहां देखो पहले और तीसरे नंबर में कौन है, पहले और तीसरे नंबर में दो दो ऑल है, डायोल, और दूसरे नंबर में कौन है, मिथाइल है। तो two methyl benzene one two diol इसका आंसर होगा, समझ गया। तो this will be the final answer. इस तरीके से आपको आंसरिंग करनी है, क्या ही डाउट था इसमें। Two methyl benzene one three diol, clear हो गया। चलो इस तरीके से बच्चों आपको सभी क्वेश्चंस के आंसर को देना है। क्लियर है ना, पक्का, अच्छे से, पक्का वाला पक्का। चलो अब आपको थोड़ा बुक के आंसर आपके लेता हूं, ठीक है, अब आपके बुक के आंसर लेता हूं। देखो यहां पर भी सेम, अगर OH है तो फिनॉल ले लिया है बेंजीनॉल, और अगर एक सिंगल OH है तो फिनॉल ही लिया है। बट जैसे ही देखो यहाँ पे दो दो आ जाएंगे तो बेंजीनॉल लेने लग गया। देख रहे हो आप लोग यहाँ पर जैसे ही दो आएंगे तो यहाँ पे क्या लेने लग गया, बेंजीनॉल लेने लग गया। देखो ना यहाँ पर। चलो अब इसका स्ट्रक्चर करके देखते हैं बच्चों, देखो कैसे आएगा, मैं मेरे हिसाब से करके दिखाऊंगा, आपकी बुक में तो कुछ भी दिया रहता है।
देखो अब इसमें दो कंडीशनें हैं, मैं दोनों कंडीशनें करके दिखाऊंगा, दोनों तरीके से इसका नाम करके दिखाऊंगा, ठीक है। देखो तो मैं सबसे पहला तो इसका पूरा का पूरा फिनॉल ले लेता हूं, ये फिनॉल है, तो अगर मैं फिनॉल के फॉर्म में इसका नेमिंग करूंगा तो ठीक है फिनॉल कर दो। और नॉमेनक्लेचर तो आपको पता है कि पहला नंबर हाइड्रोक्सिल ग्रुप को जाता है, तो वन टू थ्री फोर, और अगर मैं यहां से भी काउंट करता इस तरफ से भी तो भी चौथे नंबर में ही आता, यहां से कर रहा हूं तो भी चौथे नंबर में ही आएगा। तो चौथे पे कौन अटैच है, फोर नंबर पे कौन है, नाइट्रो, फोर नंबर पे कौन है, नाइट्रो। तो ये बन गया फोर नाइट्रोफिनॉल। मैंने फिनॉल क्यों लिया, क्योंकि एक ही OH है, तो मैं ऐसे भी इसकी नेमिंग कर सकता हूं, लेकिन मैं ऐसा भी तो कर सकता हूं कि मैं सिर्फ और सिर्फ यहां पे इसको बेंजीन ही मानूं, बाकी सबको अलग अलग मान लूं, समझा, अच्छे से बेंजीन मानूंगा मैं और ऐसे करूंगा। देखो अब यहां पर तो मेरा पहले नंबर में अब यही रहेगा, पहला नंबर तो वैसे ही आएगा, तो अगर मैं इधर पे जाऊंगा तो भी ये चौथे नंबर में और पहले में आएगा, और यहाँ पे जाऊंगा तो भी, क्योंकि पहली प्रायोरिटी तो हमेशा अल्कोहल को ही दोगे, अल्कोहल के घर में बैठ के अल्कोहल को प्रायोरिटी नहीं दोगे तो नाइट्रोजन को दोगे, नाइट्रोजन को अपन देंगे ना प्रायोरिटी अमाइंस में, ठीक है। चलो टेंशन मत लेना, हमेशा OH को अल्कोहल दे, को देना रहता है। एबीसीडी में हमेशा अल्कोहल पहले आता है कि नाइट्रोजन, ए पहले आता है, ए पहले आता है कि एन पहले आता है, ए आएगा ना, ध्यान देना। चलो अब यहां देखो अच्छे से, तो क्या करोगे, ये तो पूरी बेंजीन रिंग है, बेंजीन, अब पीछे से लगाना है तो ई को हटा दो, तो वन पे क्या आएगा, ऑल, और चौथे नंबर पे कौन है, नाइट्रो, तो four nitro benzene one ol, ऐसे इसका नाम होगा, समझ गया। तो ये पूरा हंड्रेड परसेंट करेक्ट है और ये भी हंड्रेड परसेंट करेक्ट है, समझ गया। बस एक ही ट्रिक याद रखना कि अगर एक OH रहता तो फिनॉल लेते हैं, और अगर दो रहता है ना, दो, तो फिर फिनॉल नहीं ले सकते, ले ही नहीं सकते, क्योंकि कभी भी फिनॉल बनाएगा ही नहीं फिर वैसा स्ट्रक्चर, तो हमेशा बेंजीन लेते हैं। मैंने दोनों तरीके से आपको नाम करके यहाँ पे दिखा दिया, समझ गया अच्छे से। ये देखो यहाँ पर यही स्ट्रक्चर था ना, कहाँ गया, यही था ना, ध्यान देना। चलो अब ये भी मैंने आपको सिखाया है, यही बेंजीन वन थ्री डायोल। देखो मैंने तो यहाँ पर इतना ही बताया, देखो बेंजीन वन थ्री डायोल देख रहे हो, इतना ही है। मैंने तो इसमें एक्स्ट्रा भी ऐड किया है टू मिथाइल, कैसे आया आपको पता है। नंबरिंग बस सबसे कम देने का, नंबरिंग कभी ज्यादा नहीं होनी चाहिए। चलो और कौन सा करूं, ये वाला करके दिखाऊं, आ जाओ। अब इसको करके दिखाता हूं, देखो आ जाओ। देखो अब इसका कैसे करोगे, ऑब्वियस सी बात है तीन तीन कार्बन है, तो आपको यहां पर इसको बेंजीन मानना पड़ेगा, ठीक है, समझ के लेना। तो बेंजीन मान लो, कुछ नहीं, बेंजीन लिख दो, बेंजीन की स्पेलिंग करेक्ट लिखना, बस पता चला स्पेलिंग ही नहीं आती है। तो ई हटा दो लास्ट का, और यहाँ नंबरिंग दे दो। अगर मैं यहाँ पे दूंगा तो one two three four five six ऐसे आएगा। अगर ऐसे जाऊंगा तो ऐसा आएगा, ऐसा भी जाऊंगा तो भी वही आएगा। समझ रहे हो क्या कह रहा हूं मैं? तो बस इतना ध्यान देना कि अगर आप, चलो मैं अभी एक ऐसी काउंटिंग अभी किया हूं, अभी ऐसी काउंटिंग कराता हूं ऐसी, तो ये वन होगा, ये टू होगा, ये थ्री होगा, ये फोर होगा, ये फाइव होगा, ये सिक्स होगा। तो आप एक चीज देखो, पहला, तीसरा और पांचवा, यानी one plus three plus five. और अगर मैं इधर पे जाऊं तो पहला और तीसरा और पांचवा, तो वही आ रहा है ना यार। तो यहां वहां जाके मतलब ही नहीं है, चाहे कहीं से भी काउंटिंग कर लो आप लोग, कहीं से भी किसी भी चीज को फॉलो कर लो, या इधर से या इधर से, कहीं से भी जाओ, बस नंबर कम आना चाहिए। मेरे इन नंबर्स को कम आना चाहिए, इनके जो नंबर्स हैं इनको एडिशन करो तो कम आए। तीन तीन चार चार है ना, इसलिए। तो यहाँ पे अभी क्या होगा, यहाँ पे पहले, तीसरे और पांचवें नंबर पर कितने हैं, तीन तीन है ना, तो ट्राई कैपिटल में कभी नहीं लिखने का अंदर, triol benzene one three five triol, इसका ये नाम होगा, क्योंकि एक दो तीन बार है ना वन थ्री फाइव, और कितने हो गए तीन ट्राई ऑल, तो benzene one three triol, one three five triol, तो ऐसा इसका स्ट्रक्चर बनेगा। समझ गया? तो बताओ बच्चों, कोई डाउट है क्या आपको अभी आईयूपैक नेमिंग में? मैंने सब आपको सिखा दिया, कोई भी आपको डाउट नहीं होना चाहिए, हर एक चीजें मैंने आपको क्लियर कर दी है। सो आई होप सो कि आपको समझा होगा। एंड, uh, देखो आपको ना बहुत अच्छे से नंबरिंग यहाँ समझेगी, बहुत ही अच्छे से नंबरिंग ये वाले में समझेगा। चलो इसको भी करवा देता हूँ, आ जाओ, इसको भी करवा देता हूँ, आपको नंबरिंग समझ में आ जाएगी, क्योंकि इस वाले में तो देखो ना पूरा सेम सेम था ना, तो नहीं समझा होगा। इसको समझते हैं, आ जाओ। देखो अभी आप लोग जब नंबरिंग करोगे तो सबसे कम नंबर अल्कोहल को मान लो यहां से काउंटिंग कर रहे हो, आप लोग भैया यहां से काउंटिंग करो ना, तो एफ एफ थोड़ी जाओगे आप लोग, तो सबसे कम नंबरिंग देनी होती है ना, तो जहां पे पहला यहां से और यहां पे दे सकते हो, टर्मिनल से ही हमेशा याद रखना, ठीक है। तो हमेशा वन यहां से दे रहे हो, two three four five six, ये हो गया ये वाली काउंटिंग। अब अगर मैं यहां से करता तो, तो one two three four five six. अब देखो, तो अगर मैं इस तरीके से जाता हूं, देखो हाँ, इसको अंदर लिख देता हूं, हाँ। तो बाहर वाली बाहर लिखी हुई है, देख रहे हो आप लोग, ये बाहर है, रुक जाओ बच्चों, हाँ करके देता हूं। ये अंदर से है एक और ये बाहर से है एक। अब आप देखो कैसे काउंट करोगे, ऐसा वाला या ऐसा वाला, कौन सा अच्छा है। अगर मैं ऐसे वाले में जाता हूं तो पहले वन नंबर पे, फिर दो नंबर पे, फिर तीन नंबर पे, कितना होता है, तीन दो पांच एक छह, ठीक है, क्लियर है। तो पहले में कितना आया था, छह, याद रखना। हाँ चलो अब ऐसा करता हूं, तो एक नंबर पे, फिर तीन नंबर पे, फिर दो नंबर पे, नहीं यार सॉरी सॉरी, एक नंबर पे, पहले एक नंबर पे आएगा, फिर ये बाहर वाला पांच है ना, तो पांच नंबर पे, एक पे, फिर पांच पे और फिर छह पे, तो कितना हो गया, छह पांच ग्यारह एक बारह, तो छह बड़ा होता है कि बारह, बारह, और बड़े को नहीं लेना होता, छोटे को लेना होता है, यानी अंदर से, यानी कि ये वाली काउंटिंग अच्छी है। देखो ना कितना कम नंबर, एक दो और तीन ऐसे, समझ गया ना। तो कंफ्यूज कभी मत होना, बस नंबरिंग देनी है। तो आप लोग कैसे करोगे, ऐसे जाओगे, वन इसको दोगे, दो इसको और तीन इसको दोगे, समझ गया। तो पहले लिख लो, बेंजीन ही तो है, बेंजीन पीछे से लगाना है तो ई हटा दो, अरे बाप रे ज्यादा ही बड़ा ही हो गया, ई हटा दो और ई हटा दोगे तो पहले नंबर पे, दूसरे नंबर पे और तीसरे नंबर पे तीन तीन ऑल है, ट्रायोल। समझ गया अच्छे से। तो ये काउंटिंग आपको समझ गई, क्लियर है। तो इस तरीके से बच्चों आप लोगों को यहाँ पर ध्यान रखना है। तो ये हो गया हमारा, यहाँ पे नाम लिखा हुआ है, समझ गया ये। अब इसके बाद हम लोग ईथर का करेंगे, उसके लिए एक अलग से वीडियो आएगा। ऑलरेडी एक घंटा बीस मिनट हो चुका है, मैंने बोला ही था हो जाएगा, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन कराता हूँ ना, ऐसे आसान तरीके पे थोड़ी कर जाते हैं। तो बच्चों यहाँ पर देख रहे हो अच्छे से क्या कह रहा था मैं, पूरा का पूरा हमारा अल्कोहल का आईयूपैक नोमेनक्लेचर हो चुका है। किसी भी बच्चे को कोई डाउट है, एक्सरसाइज के क्वेश्चंस में जाकर के अल्कोहल और फिनॉल का आईयूपैक नोमेनक्लेचर आप प्रैक्टिस करो। इस वीडियो को एक से दो बार जरूर देखो, तब आप एकदम स्ट्रांग हो जाओगे। यार काम ही कार क्या करना है, कौन सा आपको खेती करने जाना है या घूमने जाना है या वर्क करते हो, नाइट ड्यूटी करते हो। मेहनत करो और दो चार बार वीडियो देखो और नोट्स बनाओ, प्रैक्टिस करो, एक्सरसाइज के क्वेश्चन सॉल्व कर डालो और इस तरीके से अच्छे से बढ़िया से पढ़ डालो। समझ में आ गया? तो guys thank you so much for watching this session guys. And मैं आपको बोलूंगा कि मेरी आईडी है Prashant underscore T nine Instagram की, जाओ यहाँ फॉलो कर लो पहली चीज, एंड अपने दोस्तों को शेयर करो। New Indian Era ऐप को डाउनलोड करना मत भूलना। अगर आपको आईयूपैक नेम अच्छे से समझ में आया है, एक घंटा बीस मिनट से बोल रहा हूं, समझ में आया है तो लाइक कर दो, कमेंट करो इस वीडियो को, अपने सारे दोस्तों में शेयर करो इस वीडियो को, समझ गया अच्छे से। And New Indian Era, when New Indian Era is here then why to fear, comment में लिखो ये चीज, when New Indian Era is here then why to fear. अब इसके बाद हम लोग ईथर्स का आईयूपैक नोमेनक्लेचर करेंगे एंड उसके बाद हम लोग रिएक्शंस को करेंगे एंड, uh, बहुत सारी चीजें और भी पढ़ेंगे, ठीक है, Alcohols Phenols की रिएक्शंस को करेंगे। तो guys bye bye, take care, love you lot, bye bye guys.